Good morning to all the future officers. 18th of April के current affairs थ्रू MCQ की सीरीज पे हम आज वर्ल्ड मैप, इंडिया मैप जो है मैप की सीरीज रहती है उसको आज हम करने वाले हैं। चलिए एक बार जो टॉपिक्स हैं आज हम जो डिस्कस करने वाले हैं वो देख लेते हैं। तो आज एक क्वेश्चन हमारा जो रहने वाला है, सबसे पहले ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के बारे में हमारा डिस्कशन होगा। साउथ सूडान को लेकर हमारा क्वेश्चन रहने वाला है। जो चीजें वैसे न्यूज में थी, ज्यादातर चीजें जो या तो आपके UPSC एग्जाम के लिए वैसे काफी इंपॉर्टेंट है या फिर ऐसे प्लेसेस जो कि न्यूज में रहते हैं और आपको मैप के कंसर्निंग वो एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वो चीजें यहाँ पर पूछे। डेड और गैलीली सी के बारे में नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा रहने वाला है। सी ऑफ अजोव को डिस्कस करेंगे, आइस शेल्फ को डिस्कस करते हुए नगोर्नो काराबाख रीजन के बारे में डिस्कशन करेंगे, यमन के बॉर्डर को यहाँ पर हम देखेंगे, आसपास की कंट्रीज को, Kaveri river, Salma dam and strait of Hormuz के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। चलिए आज के पहले क्वेश्चन पे चलते हैं। The first question talks about tropic of cancer. पूछा कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहां कहां से पास करता है, आपको बताना है करेक्ट आंसर। सबसे पहले तो जो टॉपिक है आप उसको अंडरलाइन करें, फिर देखिए त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर, नागालैंड, ये चॉइसेस आपके पास दी गई हैं, तो यहां पे आपको करेक्ट आंसर बताना है। देखिए यहां पे अपने आंसर को एक तो लाइव सेक्शन के अंदर एबीसीडी जो भी आपको सही लगता है वो दे दीजिएगा, कमेंट सेक्शन में दे दीजिएगा। हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर एक बार कंट्रीज देख लेते हैं मैप के ऊपर। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर अगर आप देखेंगे सो यहां पर आपको गुजरात दिख रहा है, आपको यहां पर राजस्थान दिख रहा है, ठीक है। जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे नाम भी मैं आपको बता देता हूं और एक बार अपने क्वेश्चन में जरूर देख लीजिएगा कि नाम कौन कौन से हैं ताकि उनको फिर हम पहचान पाए, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आपको गुजरात, राजस्थान, यहाँ पे आपको मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ दिख रहा है, झारखंड दिख रहा है, वेस्ट बंगाल भी दिख रहा है, त्रिपुरा, मिजोरम भी यहाँ पर आपके अवेलेबल है, ठीक है। सो यहाँ पे आपका त्रिपुरा भी है और यहाँ पे आपका मिजोरम भी है, लेकिन और कोई कंट्री यहाँ पर आपको नहीं दिख रही है, और कोई राज्य सॉरी आपको यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन के ऊपर वापस आते हैं तो particular tropic of cancer country related question भी पूछा जा सकता है कि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कौन कौन सी कंट्री से पास करता है, और जैसे मैंने आपसे यहाँ पे क्वेश्चन पूछा कौन कौन से स्टेट से पास करता है वो भी आपसे पूछा जा सकता है। तो यहाँ पे त्रिपुरा और मिजोरम तो थे लेकिन मणिपुर और नागालैंड नहीं थे, तो आंसर क्या हो जाएगा ए। कौन कौन से राज्य से पास करता है? गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड हमने देखा था, वेस्ट बंगाल और त्रिपुरा, मिजोरम हमने यहाँ पर देखा है, ठीक है। तो इनको आप सेव कर लीजिएगा, वैसे पीडीएफ में आपसे इसकी शेयर करने वाला हूं ताकि आपके नोट्स भी बन जाए। नेवरदलेस इस फोटो को आप सेव कर सकते हो, यहाँ पे राज्यों के जो नाम है वो भी लिख सकते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, which of the following statement is और are correct about South Sudan. South Sudan को लेकर पूछा गया है कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी सही है, कौन सा कथन आपका यहाँ पे करेक्ट है। It's a land locked country. South Sudan जो एक लैंड लॉक्ड कंट्री है, हो सकता है इसका बॉर्डर जो है वो Ethiopia and Democratic Republic of Congo से टच करता है। दो स्टेटमेंट्स हैं बेसिकली सेकंड स्टेटमेंट के अंदर तो दो फैक्ट दिए हैं, इथियोपिया और डीआरसी क्या दोनों से टच करता है या एक से करता है, मे बी एक से भी नहीं करता। सोचिए इसके बारे में, फिर डिस्कशन करते हैं।
चलिए देखिए, साउथ सूडान अभी काफी न्यूज में था। जब हम लोग तैयारी किया करते थे तो नॉर्थ सूडान साउथ सूडान का जो बाइफर्केशन था उसी टाइम पर हुआ था। और अभी जो है एथनिक वायलेंस जो है और सिविल वॉर जो है इस तरीके की सिचुएशन साउथ सूडान के अंदर देखी गई है। ह्यूमन राइट अब्यूजेस जो है वो भी काफी ज्यादा वहाँ पर देखने को मिल रही है। इसी वजह से साउथ सूडान काफी न्यूज में था। एक बार इसकी लोकेशन देखते हैं और फिर दोनों स्टेटमेंट्स को हम एनालाइज करेंगे। साउथ सूडान देखेंगे, सो दिस इज ऊपर वाला नॉर्थ सूडान है। साउथ सूडान इट्स लैंडलॉक्ड, यहाँ पे इथियोपिया से बॉर्डर टच हो रहा है, युगांडा से हो रहा है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो से हो रहा है, सीआर से हो रहा है। तो यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन को देखें, क्वेश्चन को अगर हम देखते हैं, Central African Republic, Sudan, Ethiopia, Uganda, Democratic Republic of Congo, इनसे बॉर्डर टच हो रहा है। और हमारे पास जो कंट्रीज के नाम दिए थे वो यही थे, Ethiopia and Democratic Republic of Congo. ये स्टेटमेंट ठीक हो जाती है। क्या ये लैंडलॉक्ड कंट्री है? तो ये स्टेटमेंट भी ठीक है। आंसर क्या हो जाएगा? C will be your correct answer. ठीक है, चलिए तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट्स ठीक होने के बाद हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर, जहाँ पे हम मैप से रिलेटेड एक और क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। और ये क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है वो है Dead Sea is located between Israel and Egypt. दो स्टेटमेंट्स आपको बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। डेड सी की लोकेशन बता रहे हैं कि कहाँ पे लोकेट करता है, इसराइल और इजिप्ट के बीच में। सी ऑफ गैलीली जो है ये इसराइल और इराक के बीच में एग्जिस्ट करता है। बताइए, दो सीज के नाम दिए हैं, दोनों काफी फेमस हैं, इसराइल के पास लोकेट करते हैं, ये मैं आपको हिंट के तौर पर बता सकता हूं। सोचिए क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए डेड सी और सी ऑफ गैलीली दोनों को मैप के ऊपर देख लेते हैं। सो डेड सी जो है आपका ये है, ये किस किस के बीच में है? एक तरफ इसराइल है, एक तरफ आपका जॉर्डन है। ठीक है, सी ऑफ गैलीली एक तरफ आपका सीरिया है और एक तरफ आपका इसराइल है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर। सी ऑफ गैलीली में क्या है? सी ऑफ गैलीली में इसराइल सीरिया है और डेड सी में इसराइल और जॉर्डन है। देख लेते हैं कि क्या हमारे ऑप्शंस मैच कर रहे हैं। डेड सी में क्या था? एक तरफ इसराइल था, दूसरी तरफ क्या था? इजिप्ट था। नहीं, इजिप्ट नहीं था, जॉर्डन था। और सी ऑफ गैलीली में इसमें इसराइल था और क्या था? इराक था, सीरिया। ठीक है, दोनों स्टेटमेंट्स इनकरेक्ट होने की वजह से आंसर क्या हो जाएगा? D will be your correct answer, none of the above. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर। क्वेश्चन नंबर फोर में कुछ चीजें डिस्कस कर लेते हैं जो कि हमारे मैप के ऊपर ही होने वाले हैं, लेकिन ये जो आपको मैं मैप्स दिखा रहा हूं ये आप सेव जरूर कर लीजिएगा अपने नोट्स के अंदर, इन्फोग्राफिक के तौर पे आपको काफी हेल्प करेंगे। Sea of Azov is associated with, Sea of Azov कहाँ पर लोकेट करता है, किससे एसोसिएट करता है, किस कॉन्टिनेंट से बेसिकली एसोसिएट करता है, एशिया से, यूरोप से, अफ्रीका से या फिर अमेरिका से? बताइए। सी ऑफ अजोव आपने सुना होगा, काफी बार न्यूज में भी रहता है। जल्दी से बताएँ, फिर मैं आपको ये दिखाने वाला हूं मैप के ऊपर। चलिए, तो ईस्टर्न यूरोप, तो यूरोप के अंदर आता है। सी ऑफ आप अजोव देखेंगे तो ये आपका यूरोपियन रीजन के अंदर, मोर स्पेसिफिकली ईस्टर्न यूरोप के अंदर आता है। To the south it is linked by a narrow strait of Kerch, जो इसमें आपको यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ कैच छोटा सा यहाँ पे दिख रहा होगा, राइट। और यहाँ पे फिर ये आपको लेके जाता है जो कनेक्ट करती है स्ट्रेट ब्लैक सी से कनेक्ट करती है, and it is sometimes regarded as northern extension of the Black Sea. जो ये ब्लैक सी है स्ट्रेट ऑफ कैच से कनेक्ट होते हुए सी ऑफ अजोव को ब्लैक सी की एक्सटेंशन, एक बड़ा हुआ जो इसका हिस्सा है वो भी माना इसको कई बार कहा जाता है। साथ ही साथ आप यहाँ पे टैंगनरोग गल्फ भी देख रहे होंगे, राइट। जस्ट अ सेकेंड, यहाँ पे देखिए, देन आपको डॉन रिवर भी दिख रही होगी, आसपास की चीजें जरूर देखिएगा और इसी तरीके से मैप जो होगा आपका कवर होगा, ठीक है। कुबान रिवर भी आपको यहाँ पे दे रखी है। तो आते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर वापस। लोकेशन पूछी थी तो क्या हो जाएगा, यूरोप इसकी करेक्ट लोकेशन हो जाएगी। It's a sea in the eastern Europe. To the south आपको नैरो स्ट्रेट के बारे में मैंने बता दिया, साथ ही साथ it is bounded by Ukraine and Russia, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे बी आपका आंसर है। चलते हैं half way through fifth number question पे हम पहुंच चुके हैं और आई होप आप अपना स्कोर यहाँ पे इंप्रूव कर रहे होंगे मैप के अंदर। मैं पूरी कोशिश करूंगा वीकली बेसिस पे आपको मैप के क्वेश्चन दूं। अगर आपको एक्स्ट्रा कुछ लेक्चर चाहिए मैप्स के ऊपर तो वही मुझे बता दीजिएगा, so that more lectures could be created on specifically on the map series, ताकि कम से कम चार पांच सौ क्वेश्चन जो है आप मैप्स के ऊपर करके जाएं। कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट जो यहाँ पे दिए हैं, आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है। तीन स्टेटमेंट्स आपको कंसिडर करनी है। पहली स्टेटमेंट कहती है रॉन आइस शेल्फ जो है वो आर्कटिक के वेस्टर्न साइड में है, तो रॉन आइस शेल्फ है वेस्टर्न साइड है किसकी, आर्कटिक के। रॉस आइस शेल्फ जो है ये सदर्न साइड ऑफ आर्कटिक है, हो सकता है। देन है अमेरी आइस शेल्फ, ये ईस्टर्न साइड ऑफ आर्कटिक है। आप में से जो लोग सेवन एम NETMOCK के ऊपर लेक्चर देखते हैं तो मैंने आपको वैसे इन शेल्फ्स के ऊपर जब जब भी ये न्यूज में थे पिछले साल में, अमेरी आइस शेल्फ काफी न्यूज में था, रॉस आइस शेल्फ भी न्यूज में आया था, तब तक मैंने इसके ऊपर क्वेश्चन बना के आपको मैप के थ्रू समझाया है। बट यस, यहाँ पर कुछ नई चीजें भी मैं आपसे पूछ रहा हूँ। लेट्स सी उस इंफॉर्मेशन को कौन रिकॉल करके यहाँ पे आंसर को करेक्ट कर पाता है। सोचिए। चलिए, तो रिसेंटली एनसीपीओआर जो कि गोवा का है उन्होंने प्रेडिक्ट किया था that there would be a 24% increase in the expansion of AIS boundaries in the कहां पर, अंटार्कटिक बाय 2021 टू 2026, ठीक है। तो 2016 के कंपैरिजन में 2021-26 तक ये जो आपका आइस शेल्फ है, अमेरी आइस शेल्फ एआईएस, इसके जो एक्सपेंशन है वो हमें देखने को मिलेगा, ऐसा एनसीपीओआर के द्वारा प्रेडिक्ट किया गया, ठीक है। It's a broad ice shelf जो कि कहां पे लोकेट करता है, देखिए मैप के ऊपर तीनों आइस शेल्फ देखिएगा, रॉन, रॉस एंड अमेरी। चलिए, तो जो आपका यहाँ पे मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करता हूं, वैसे दीज आर द प्लेसेस, ठीक है। मैं एक बार इसको थोड़ा सा एक्सपेंड कर देता हूं, मैग्नीफाई कर देता हूं, ताकि आपको और भी अच्छे से दिखाई दे। सो, देखिए रॉन आइस शेल्फ वेस्टर्न में लोकेट करता है, मैंने क्वेश्चन में भी वेस्टर्न लिखा था। रॉस आइस शेल्फ जो है सदर्न में लोकेट करता है, मैंने क्वेश्चन में भी आपको सदर्न दिया था। और आपका अमेरी ए I S, Amery ice shelf जो है वो ईस्टर्न में लोकेट करता है, मैंने यहाँ पे क्वेश्चन में आपको ईस्टर्न ही लिख के दिया था। लेकिन मैंने वहाँ पे लिखा था, अगर आप ध्यान देंगे आर्कटिक, बट ये कहाँ पे लोकेट करते हैं, अंटार्कटिक के अंदर। यही चीज जो है इस क्वेश्चन के अंदर तीनों स्टेटमेंट को गलत कर देती है। इवन दो रॉन वेस्टर्न में ही है, बिल्कुल वेस्टर्न में है, रॉस जो है सदर्न में है, बिल्कुल सदर्न में है, अमेरी जो है वो ईस्टर्न में है, वो बिल्कुल ईस्टर्न में है, लेकिन आर्कटिक की वजह से तीनों स्टेटमेंट हमारी गलत हो जाती है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, तीनों स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट होने की वजह से आंसर क्या हो जाएगा, D will be the correct answer. ठीक है, चलिए तो यहाँ पे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स पे जाने से पहले एक बार प्री फिफ्टी कोड को मैं बता देता हूं, आपको यूज करना है अगर आप करना चाहते हैं तो वेरियस सीरीज के लिए। Today is the last day जब आपको प्री फिफ्टी कोड जो है ये आपको प्रोवाइड किया जा रहा है, और इसमें अगर आप नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं तो आप हंड्रेड डेज, टू हंड्रेड डेज की सीरीज के लिए जा सकते हैं अगर आप एक क्रैश कोर्स के तरीके से इसकी तैयारी करना चाहते हैं, इस एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं। लेकिन अगर आप एक फुल फ्लेज तरीके से दो हज़ार बाईस के अंदर एग्जाम के लिए अपीयर हो रहे हैं तो आप मिशन UPSC 2022 के अंदर एनरोल कर सकते हैं। लेकिन यस, अगर टाइम उतना ज्यादा नहीं है, आप मिनिमम टाइम देकर जो है फास्ट ट्रैक तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो mission UPSC 200, basically crack UPSC exam in 200 days की जो सीरीज है इसमें आप एनरोल करा सकते हैं, हंड्रेड डेज की सीरीज में जा सकते हैं। लेकिन यस, अगर आप बिल्कुल बेसिक तरीके से तैयारी शुरू करना चाहते हैं, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं और 2022 को लेकर काफी सीरियस है इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए, पहले ज्यादा नॉलेज नहीं है UPSC एग्जाम के बारे में, then you can go for mission UPSC 2022। और यहाँ पर आप तीनों ही केसेस के अंदर, और अगर दो हज़ार तेईस के लिए भी आप तैयारी करें तो mission UPSC 2023 is also available. यहाँ पर आप प्री फिफ्टी कोड जो है उसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर भी कहूंगा ये उन लोगों के लिए है जो कि नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं। जो लोग इस साल के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए mock test सीरीज है और उनके लिए रिविजन सीरीज है। रिविजन सीरीज भी उन लोगों के लिए जिन्होंने स्टैटिक और current affairs जो है वो NETMOCK का फॉलो किया है। साथ ही साथ जो लोग पहले जिन्होंने ज्यादा पढ़ाई नहीं करी है लेकिन लास्ट टाइम में अभी एक शॉर्ट जो है वो UPSC के अंदर देना चाहते हैं, इस एग्जाम के अंदर अपना जो भी टाइम आपके पास बचा उसको प्रोडक्टिवली यूज करके इस एग्जाम के अंदर एक बार अपने अटेम्प्ट को देना चाहते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स को देख लेते हैं जो कि नगोर्नो काराबाख रीजन को लेकर है। नगोर्नो काराबाख रीजन के ऊपर हमने पिछले महीने में काफी सारे क्वेश्चन डिस्कस किए, क्योंकि ये जो एरिया था ये अपने आप में एक हॉटबेड बन गया था कॉन्फ्लिक्ट का। ठीक है, यहां पर बेसिकली जो अजरबैजान की लीडरशिप थी और जो आपकी अर्मेनिया की लीडरशिप थी और इसके साथ साथ वेरियस अदर कंट्रीज जो थी वो इसमें इंटरफेयर कर रही थी। ठीक है, तो यहां पे आपको क्वेश्चन में मैंने हिंट तो दे ही दिया है, लेकिन आपको बताना है यहां पे क्वेश्चन पढ़ के which of the following country या कंट्री is और are directly involve in Nagorno Karabakh region. तो कौन सी कंट्री डायरेक्टली जो है इसके अंदर इन्वॉल्व है, जल्दी से बताएं। अजरबैजान, अर्मेनिया, रशिया, तीन नाम दिए हैं, हिंट मैं आपको दे चुका हूं। लेट्स सी कौन इसका करेक्ट आंसर करता है।
चलिए देखिए, स्ट्रेडलिंग जो है वो western Asia, eastern Europe, Nagorno Karabakh region जो है ये बेसिकली इसके अंदर चल रही है। It is internationally recognise as the part of Azerbaijan. International level पे नगोर्नो काराबाख रीजन जो है ये अर्मेनिया अजरबैजान की बाउंड्री के बीच में लोकेट करता है। This is the this particular region, right. तो ये जो है इंटरनेशनली इसे अजरबैजान का पार्ट माना जाता है। अजरबैजान जो है बेसिकली एक मुस्लिम कंट्री है, लेकिन अर्मेनिया के अंदर जो लोग रहते हैं वो क्रिश्चियन जो लोग हैं वो ज्यादा रहते हैं। अब ये जो पर्टिकुलर रीजन दोनों रीजन के दोनों कंट्री के बीच में फॉल करता है नगोर्नो काराबाख, यहाँ पर जो पार्ट है वो तो ये इंटरनेशनल लेवल पे अजरबैजान का माना जाता है, बट ज्यादातर जो लोग हैं, जो एथनिसिटी है लोगों की, जो रिलीजियस लोग यहाँ पे रिलीजन को फॉलो करते हैं, वो अर्मेनियन लोग यहाँ पे ज्यादा रहते हैं। और ऐसा कहा जाता है कि मोस्ट ऑफ द रीजन जो है वो कंट्रोल भी अर्मेनियन सेपरेटिस्ट के द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा नगोर्नो काराबाख रीजन के बारे में, ये यूनिक चीज है। It has been part of Azerbaijan territory since the Soviet area. और सोवियत एरा के टाइम पे जब अर्मेनिया अजरबैजान बने थे तो यहाँ पे रशिया ने बेसिकली जो है काफी हेल्प करी थी इसके अंदर शांति बनाए रखने के लिए दोनों कंट्रीज के बीच में। लेकिन रशिया डायरेक्टली इन्वॉल्व नहीं है, जो दो कंट्रीज डायरेक्टली इन्वॉल्व है, इसी वजह से क्वेश्चन बनाया गया था। इवन तो सबको पता होगा अर्मेनिया अजरबैजान के बारे में, लेकिन डायरेक्टली की वजह से सिर्फ दोनों कंट्रीज ही इसके अंदर शामिल होंगी। दैट इज आंसर हमारा बी होगा। अदरवाइज देखा जाए तो रशिया भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसके अंदर इन्वॉल्व था जब यहाँ पे पीस एस्टेब्लिश करने की कोशिश करी गई थी दोनों कंट्रीज के बीच में, ठीक है। चलिए तो ध्यान रखिएगा, इजी क्वेश्चन था और वैसे भी हिंट देकर मैंने इसको और भी आसान बना दिया था। So these are the two important countries. यहाँ पे देखेंगे तो आपको कैस्पियन सी दिखेगा, ऊपर आपको रशिया दिख रहा है, जॉर्जिया दिख रहा है, राइट। नीचे आपको ईरान और वेस्टर्न साइड पे टर्की भी आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। टर्की जो है इस पूरे कॉन्फ्लिक्ट के अंदर अजरबैजान को सपोर्ट करता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। The border of Yemen is touching. Yemen का बॉर्डर किसको टच कर रहा है? यूएई को टच कर रहा है, सऊदी अरेबिया को टच कर रहा है, कतर को या फिर बहरीन को? जल्दी से बताएँ। यमन जो है लोकेट करता है at the southern end of Arabian Peninsula in Western Asia, ठीक है। बाब अल मंदाब जो है ये एक स्ट्रेट भी यहां पर है जो कि यमन और अरेबियन पेनिनसुला के बीच में है। जिबूती, एरिट्रिया जैसी कंट्री भी आपको पास में मिल जाएंगी। Red Sea, Gulf of Aden को भी कनेक्ट करते हुए यहाँ पे रीजन जो आपको दिखाई दे जाएगा। जल्दी से बताएं यहां पर ये किसके बॉर्डर को टच कर रहा है? यूएई, सऊदी अरेबिया, कतर या फिर बहरीन? बताइए। एक बार मैप के ऊपर देख लीजिए किस तरीके से कहां पे लोकेट कर रहा है। सो दिस इज यमन, आपको दिखाई दे रहा है ओमन से, यहाँ ओमान से यहाँ पे बॉर्डर टच हो रहा है, ऊपर सऊदी अरेबिया से, तो Saudi Arabia, Oman and Yemen, ठीक है। एस से सऊदी अरेबिया और ओ से ओमान, वाई से यमन, तो सोए बन गया, राइट। सोए को याद रखिएगा। बाकी किसी से बॉर्डर टच नहीं हो रहा है। अरेबियन सी आपको दिख रहा है, इंडियन ओशन यहाँ पे दिख रहा है आपको, रेड सी भी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, किससे बॉर्डर टच हो रहा है देख लीजिए एक बार दोबारा से। यहां पर So the answer will be B Saudi Arabia, क्योंकि ओमान इसके अंदर दिया नहीं गया। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन हमने डिस्कस कर लिया है, चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट के ऊपर। और क्वेश्चन नंबर एट के अंदर भी कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हम देखने वाले हैं। Kaveri river primarily passes through, देखिए शब्द जो है वो प्राइमरली दिया है, यही डायरेक्टली, इनडायरेक्टली, प्राइमरली, इन सब चीजों को ध्यान रखना है, क्योंकि UPSC जो है, देखिए पीसीएस के अंदर इतना गहराई में जाके चीजें नहीं पूछी जाती, लेकिन UPSC डेफिनेटली जो है इस तरीके की चीजों को डालता है ताकि ये देखने के लिए कि कौन सा कैंडिडेट ऐसा है जो कि इन चीजों को संज्ञान में लेता है और कौन सा कैंडिडेट ऐसा है जो इसको इग्नोर कर देता है और उसी वजह से क्वेश्चन अपना गलत कर बैठता है। कावेरी रिवर प्राइमरली कहां से पास करती है आपको बताना है। करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है? कर्नाटका से, तमिलनाडु से, तेलंगाना से। जल्दी से आंसर करें। कावेरी रिवर जो है हेडलाइन में थी, क्योंकि अभी नहीं बताऊंगा, रीजन है, फिर आपको आंसर पता चल जाएगा। सोचिए इसके आंसर के बारे में फिर डिस्कशन करते हैं। कर्नाटका, तमिलनाडु, तेलंगाना प्राइमरली कहां से पास करती है? चलिए, तो अब तक आपने आंसर दे दिया है तो मैं आपको बताता हूं। According to Karnataka state pollution control board, strict enforcement of lockdown has reduced the pollution in Kaveri river. तो जो यहाँ पे जो लॉकडाउन था काफी अच्छे से फॉलो किया गया कर्नाटका के अंदर, जिसकी वजह से कावेरी रिवर के अंदर जो पोल्यूशन हुआ करता था वो काफी कम हो गया। रिवर प्राइमरली आप कह सकते हैं फ्लो करती है कर्नाटका और तमिलनाडु के अंदर। इवन तो इसका कैचमेंट एरिया देखेंगे, ट्रिब्यूटरीज, डिस्ट्रीब्यूटरीज देखेंगे तो बहुत जगह आपको यहाँ पे और भी आसपास के जो राज्य हैं वो भी दिख जाएंगे, जिसके नाम मैं आपको अभी बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले जो कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है वो है it rises in the Brahmagiri range. Brahmagiri range से ये राइज करती है near the Cherangala village of Kodagu, Coorg district of Karnataka. तो ये कर्नाटका के ब्रह्मगिरी रेंज से निकलते हुए एंड ड्रेन्स इनटू कहां पे, बे ऑफ बंगाल के अंदर। ठीक है, वेस्टर्न साइड पे बात करेंगे, it is bounded by Western Ghat. Eastern side से, ईस्टर्न साइड में आपका ऑफकोर्स ईस्टर्न घाट रहेगा एंड इसके अंदर वेरियस रिजेस जो है वो भी बीच बीच में आती है। ठीक है, साथ ही साथ कावेरी की बात करें तो वैसे प्राइमरली तो तमिलनाडु और कर्नाटका है, लेकिन केरला एंड यूटी जो पुदुचेरी की है वहां पर भी ये एक्सटेंड होती है। ठीक है, लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करें तो ये अगर आपकी कावेरी है, just let me make it like this, तो इसमें आपके लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज के अंदर आपकी हरांगी आती है, हेमावती आती है, शिमसा आती है और अर्कावती आती है। ठीक है, और राइट बैंक ट्रिब्यूटरी की बात करें तो इसमें आती है लक्ष्मी मन तीर्थ, ठीक है, जिसे लक्ष्मण तीर्था भी कहते हैं। देन आपकी कबानी आती है, देन आपकी सुवर्णवती आती है, देन आपकी भवानी आती है, नोयल एंड अमरावती आती है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा ये कुछ important left bank and right bank tributaries है जो मैंने आपको बता दी है, जो कि आपने मैप में पहले भी देखी होंगी अगर आप मैप को कवर कर रहे हैं, अदरवाइज आप इसको रिवाइज जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट डैम्स जो है कृष्ण राजा सागर डैम और मेटूर डैम जो है वो इसके ऊपर बनाए गए हैं। तो यहाँ पे कावेरी को लेकर अगर हम बात करें तो तेलंगाना नहीं है यहाँ पे, आंसर क्या हो जाएगा ए।
प्राइमरली कर्नाटका तमिलनाडु है, लेकिन अगर हम कैचमेंट एरिया की बात करें तो केरला और आपकी जो यूटी है पुदुचेरी, वो भी इसके अंदर कवर होती है। एक बार मैप के ऊपर देख लीजिए, this is the location Karnataka Tamil Nadu और कैचमेंट एरिया केरला पुदुचेरी के अंदर भी। आज के नाइन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। नाइन्थ क्वेश्चन जो है उसको देख लेते हैं एक बार। बात करी जा रही है in which area Salma dam is located. क्या ये ज़ेरांज में है, हेरात में है, देलाराम में है या काबुल में है? Now tell me the answer. चलिए, सो बेसिकली अभी एक सिंगिंग सेरेमनी करी गई थी, एक एमओयू यहाँ पे किया गया था for the construction of the Lalanda Shahtoot dam in Afghanistan. जो डैम है that would come upon the Maidan river tributary of Kabul river. Project जो है it is a part of new development partnership जो कि इंडिया और अफगानिस्तान के बीच में चल रही है। आप जानते हैं कि अफगानिस्तान को इंडिया के द्वारा काफी ज्यादा हेल्प करी जा रही है। जो ये डैम है ये इरिगेशन से लेकर ड्रिंकिंग वाटर फैसिलिटीज जो है वो काबुल प्रोविंस के अंदर प्रोवाइड करने वाला है। ठीक है, जो डैम है इरिगेशन की फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करेगा। This is the second major dam जो कि इंडिया के द्वारा बनाया जा रहा है अफगानिस्तान के अंदर। अगर हम कह रहे हैं सेकंड, तो फर्स्ट डैम कौन सा था? First dam was Salma dam. ठीक है, क्या मुझे सलमा डैम का कोई जो ऑफिशियल नाम है उस, वो बता सकते हैं? It is I A F D, that is India Afghanistan friendship dam भी इसे कहा जाता है, जिसे जून 2016 के अंदर इनोग्रेट किया गया था। I hope आपने इसके आंसर के बारे में सोच लिया होगा। ज़ारांज, हिरात, दिलाराम, काबुल, एक बार देख लेते हैं क्योंकि यहाँ पे तो हमने काबुल देखा था जो शतूत है, लेकिन यहाँ पे देखेंगे अगर आप तो ये ज़ारांज दिलाराम हाईवे जो है ये भी इंडिया बना रहा था और ईरान के एक चाबहार पोर्ट के थ्रू यहाँ से एंटर करने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि पाकिस्तान के रास्ते we were not willing to go. ठीक है, तो आंसर यहाँ पे क्या होगा? हिरात के अंदर ये आपका सलमा डैम जो है वो बेसिकली बनाया जा चुका है, और जो सेकंड डैम है शातूत डैम, उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया कि वो कहां पे बनाया जा रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? B will be the correct answer. चलते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, और यहाँ पे ये जो इन्फोग्राफिक है इसको अच्छे से देख लीजिएगा। The last question is about Strait of Hormuz. कहां पर लोकेट करते हैं, किन दो यहाँ पे कहीं गल्फ के बीच में ये लोकेट करती है? Persian Gulf, Gulf of Oman, Gulf of Aqaba and Gulf of Oman, Persian Gulf and Gulf of Aqaba. जल्दी से बताइए, नन ऑफ द अबव भी है इसके अंदर, क्या आंसर होगा इसका? जो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज है कहां पे लोकेट करती है, सोचिए। चलिए एक बार इसका मैप देख लीजिए। चलिए, so this is Strait of Hormuz. ठीक है, ऊपर ईरान है, ओमान नीचे है, यूएई है, here is, here it is Persian Gulf, Qatar भी यहाँ पे लोकेट करते हैं, नीचे आपका यहाँ पर गल्फ ऑफ ओमान है। ठीक है, तो गल्फ ऑफ ओमान और पर्शियन गल्फ के बीच में है, तो आंसर आपका हो जाएगा ए। अभी रिसेंटली पर्शियन गल्फ काफी न्यूज में था, क्यों? क्योंकि यूएसए और ईरान के बीच में चल रहा था कॉन्फ्लिक्ट। ठीक है, उसको लेकर ही ये दोनों गल्फ न्यूज में थी, और साथ ही साथ होर्मुज, स्ट्रेट ऑफ होर्मुज को हम कैसे इग्नोर कर सकते हैं जब भी इस तरीके से क्वेश्चन आता है, पर्शियन गल्फ न्यूज में होती है।
पर्शियन गल्फ यूएसए और ईरान के बीच में चल रही टेंशन को लेकर थी। ये एक shallow marginal sea of the Indian Ocean है that lies between the Arabian Peninsula and south western Iran. ध्यान रखिएगा, बॉडी ऑफ वाटर जो है ये एक्सटेंड करती है Indian Ocean Gulf of Oman तक through the Strait of Hormuz. Countries जो सराउंड करती है इसकी, जैसे कि आपने पीछे देखा तो Iran, Iraq, Kuwait, Saudi Arabia, Qatar, Bahrain, UAE, Oman मैंने आपको दिखाई थी, जो कि पर्शियन गल्फ के चारों तरफ आपको दिखाई देंगे। बीच में स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज थी जो कि कनेक्ट कर रही थी इसे गल्फ ऑफ ओमान के साथ। ठीक है, It provides the only sea passage from Persian Gulf to open ocean and is one of the world's most strategically important choke points. आप जानते हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर अलग-अलग जगह पे चोक पॉइंट्स हैं, जिसमें हमने सुएज कनाल के बारे में भी देखा था और यहाँ पे पर्शियन गल्फ जो है इसको भी एक इंपॉर्टेंट लोकेशन माना जा रहा है। ठीक है, चलिए Current affairs की सीरीज में जहाँ पे द हिंदू और पीआईबी के Current Affairs को हम MCQ के थ्रू कवर करने वाले हैं और जो 10 टॉपिक्स आपके Current Affairs को लेकर जो आपके एग्जाम के लिए काफी इंपॉर्टेंट है वो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आदित्य एल वन के बारे में जानेंगे हम, चोलिस्तान डेजर्ट के बारे में, रोपेक्स जेटी, डब्ल्यूपीआई को लेकर एक क्वेश्चन होने वाला है, state of the world population report, Abhijit Sinha committee, CMS Black Sea island and M K four four eight two को लेकर भी हमारा जो एरियाज हैं जो न्यूज़पेपर में दिए गए थे उसको आज हम कवर करेंगे इस लेक्चर के अंदर। लास्ट में मैंने आपको बताया था कि जो लोग UPSC के लिए तैयारी कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप लोगों के मैसेजेस मेरे पास आते हैं, और जो लोग पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं आप लोगों के भी मैसेजेस मेरे पास आते हैं, जो मैं आपको इसलिए शो कर रहा हूं कि आप जो अदर देन UPSC की भी तैयारी करें, जैसे कि पंजाब पीपीएससी, पीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या फिर गुजरात में भी अगर कोई एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो वहां पर स्टूडेंट्स को ये जो MCQs हैं पीसीएस एग्जाम के अंदर भी काफी हेल्प कर रहे हैं। तो आप अगर पीसीएस की तैयारी नहीं कर रहे हैं तो भी आप उस एग्जाम को जाकर दे सकते हो। अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप इन MCQs को जरूर फॉलो करिएगा और सीरियसली इसको फॉलो करिएगा, क्योंकि UPSC हो या पीसीएस हो ये MCQs आपको हेल्प करेंगे उस एग्जाम को क्रैक करने के अंदर। और जो Current Affairs का सेक्शन आपका होगा और जो ऐसे स्टैटिक सब्जेक्ट होते हैं जो कि Current Affairs से एसोसिएट होते हैं, जैसे कि इकोनॉमिक्स से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसमें से काफी सारे Current Affairs से ही पूछे जाते हैं। कई बार हिस्ट्री ज्योग्राफी के भी ऐसी चीजें जो कि न्यूज़पेपर में आती है उसमें से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वहां पर ये MCQs आपको काफी हेल्प करेंगे। और आपके यहाँ पे रिक्वेस्ट के ऊपर ही हमने जो आपका रिवीजन सीरीज थी उसको भी शुरू कर दिया, तो इस तरीके के जो वीडियोस हैं वो आपको आपकी यूट्यूब की होम स्क्रीन पे शो होंगे, आप इनको जरूर प्रैक्टिस करिएगा। करने का तरीका यही है कि मेरे आंसर देने से पहले आप इसमें आंसर को रिकॉल करने की कोशिश करिएगा, साथ ही साथ रिकॉल करने के साथ के साथ आपको जो दूसरी चीज करनी है वो ये है कि यहाँ पे एक्सप्लेनेशन को बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। जो लोग इस एग्जाम को 2021 के अंदर ही देने जा रहे हैं और आप एक फास्ट ट्रैक वे में रिवीजन करना चाहते हैं तो आप 50 डेज रिवीजन सीरीज जो इसमें एनरोल करा सकते हैं। इसमें 50 डेज में आपको वीडियोस, इसमें दो ही चीजें आपको दी गई हैं, इसमें आपको वीडियोस दिए गए हैं और फॉलोड बाय MCQs, क्योंकि एग्जाम में आपको MCQs ही सोल्व करने होते हैं। तो इस 50 डेज रिवीजन सीरीज के अंदर आपको 5000 से ज्यादा MCQs हैं उसकी प्रैक्टिस जो है 50 डेज के अंदर कराई जाएगी।
साथ ही साथ मतलब हंड्रेड से ज्यादा MCQs आपको रोज कराए जाएंगे। साथ ही साथ आपको जो वीडियोज है डेली बेसिस पे काफी छोटे छोटे पंद्रह से बीस मिनट के जो वीडियोज हैं वो आपको दिखाए जाएंगे, जिसमें कि आपका स्टैटिक और Current Affairs दोनों को कवर किया गया है, दोनों की आपकी जो रिवीजन है वो इसके अंदर होने वाली है। तो अगर यहाँ पर शुरुआती दौर में आपने बहुत ज्यादा प्रैक्टिस नहीं करी है, बहुत ज्यादा सिलेबस कवर नहीं किया है, तो एक क्रैश कोर्स के तौर पर आप इस सीरीज के अंदर एनरोल करा सकते हैं और इस सिलेबस को भी आप रिवाइज अच्छे से कर सकते हैं। अदरवाइज मैं आपको ये तो बताता ही रहता हूँ कि mock test अगर आपने देना शुरू किया है तो बहुत ही अच्छी बात है, कम से कम 50 mock test आप लगा के जाइएगा, टारगेट लेके चलिएगा। लेकिन अगर नहीं किया है तो मैं आपको यही कहूंगा कि mock test series जो है उसमें एनरोल करा के, लेकिन सिर्फ एनरोल नहीं कराना है, आपको mock test एक्चुअल में करने भी है, अदरवाइज एनरोलमेंट का कोई फायदा नहीं होने वाला है। ऑलरेडी अगर आपने एनरोल किया हो तो mock test को जरूर करें और उसे एनालाइज जरूर करें, ठीक है, because यहां पे एनालिसिस करना बहुत जरूरी है। आपको ये देखना जरूरी है कि आपके जो मार्क्स कट रहे हैं वो कहां पर कट रहे हैं, क्या नॉलेज गैप की वजह से मार्क्स कट रहे हैं, क्या इकोनॉमिक सेक्शन में मार्क्स कट रहे हैं, आपकी ज्योग्राफी सेक्शन में मार्क्स कट रहे हैं, कहां पर आपके मार्क्स कट रहे हैं, क्या मिसरीडिंग आप ज्यादा कर रहे हैं या फिर क्वेश्चन में एबीसीडी में मार्किंग करने में गलती कर रहे हैं। ये चीजें हर इंडिविजुअल कैंडिडेट की यूनिक होती है, जो प्रॉब्लम्स वो फेस करते हैं, जो उनकी शॉर्टकमिंग्स होती है, और ये आपको तभी समझ में आएंगे जब आप एनालिसिस करते हैं। सिर्फ एक mock test को करने के बाद आपको पता चला कि आपने उसमें 89 का स्कोर किया है या फिर 109 का स्कोर किया है, इतना काफी नहीं है। एनालिसिस करना काफी जरूरी है, वो आपको डेली बेसिस पे करना है जब आप mock test को देते हैं। जल्दी से अपने टारगेट को सेट करें, कितना टारगेट यहां पर आप लेके चल रहे हैं। आपको पता है यहां पर जो लोग नहीं जुड़े उनके लिए बता देता हूं कि यहाँ पे छह या छह से ज्यादा MCQs को करेक्ट करना जरूरी है to be in the safe zone. Otherwise आप जितना भी दस में से टारगेट सेट करना चाहते हैं, चाहे वो चार हो, पांच हो, सात हो, नौ हो, दस हो, आप टारगेट सेट कर सकते हैं। चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन के ऊपर। First question Aditya L one को लेकर है, न्यूज में था, पूछा गया आदित्य एल वन को लेकर बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है आदित्य एल वन जो है ये सेवन पे लोड्स को अपने साथ लेकर जाने वाला है, हो सकता है। सेकंड कहती है Aries will play a crucial role in its launch, तो जो एरीज है वो काफी इंपॉर्टेंट रोल इसके अंदर निभाने वाला है। And Aditya L one support centre ASC जिसको कहा गया will provide training through regular workshop for the guest users. तो इसमें एक एएससी भी बनाया जा रहा है जिसके अंदर ट्रेनिंग जो है उसका प्रावधान रखा गया। जल्दी से बताइए। चलिए देखिए, इंडियन प्रोग्राम है Aditya L one which is to study the sun and the region between the sun and the earth. तो यहाँ पे सन की स्टडी करने के लिए और जो सन और अर्थ के बीच का रीजन है उसको स्टडी करने के लिए from the space Aditya L one जो है इसको नेक्स्ट ईयर लॉन्च किया जाना है। इन जनवरी 2021 एक अग्रीमेंट जो है वो साइन किया गया था और उसके अंदर कहा गया था, बेसिकली एक प्रपोजल जो था वो सबमिट किया गया था एरीज के द्वारा, एरीज की टीम के द्वारा। एरीज की फुल फॉर्म क्या है, अभी दो दिन पहले ही हमने एरीज के ऊपर एक क्वेश्चन किया था, तो आप मुझे बताइएगा एरीज की फुल फॉर्म कमेंट सेक्शन के अंदर अगर आपको याद है तो, नहीं है तो गूगल करके उसे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। जो क्वेश्चन मैं आपसे बीच बीच में पूछता हूं कमेंट सेक्शन के अंदर आंसर करने के लिए उसको इग्नोर मत करिए, वो चीज आपको काफी ज्यादा हेल्प करने वाली है। अगर पता है तो उसे कमेंट सेक्शन में आंसर करें, नहीं पता है तो उसे सर्च करके क्यूरोसिटी दिखा के उसको आंसर करने की कोशिश करिएगा। इन जनवरी 2021 एक प्रपोजल एरीज के द्वारा सबमिट किया गया था, एरीज टीम के द्वारा, और यहां पे कहा गया था four to five personnel this centre will come up at Haldwani.
तो एरीज के अंदर इसका एक जो सेंटर है वो एस्टेब्लिश करने की बात करी गई थी, एरीज के द्वारा इसे एस्टेब्लिश करने की बात करी गई थी हल्द्वानी के अंदर, ठीक है। एरीज जो है यहाँ पे एक डेटा सेंटर भी जो है वो बनाने जा रहा है। Aditya L one support centre that is A S C जो है वो यस यहाँ पर ट्रेनिंग जो है वो रेगुलर वर्कशॉप के थ्रू गेस्ट यूजर्स को प्रोवाइड करेगा। एंड यहाँ पर इसके अलावा ready to use Python and Java apps for the satellite data and demos जो है वो भी यहाँ पर गेस्ट यूजर्स को फैसिलिटेट किए जाएंगे, तो सिखाए जाएंगे। अगर हम आंसर की बात करें तो यस इसके अंदर सेवन पेलोड्स को कैरी किया जाएगा, एरीज का इंपॉर्टेंट रोल रहने वाला है और इसके अंदर एएससी को भी यहाँ पर एस्टैब्लिश करने की बात करी गई है रेगुलर ट्रेनिंग के लिए। आंसर क्या हो जाएगा? D will be the correct answer, क्योंकि तीनों स्टेटमेंट्स हमारे यहाँ पर आदित्य एल वन को लेकर ठीक है, जिसको कि नेक्स्ट ईयर लॉन्च करने की बात करी जा रही है। चलते हैं आदित्य एल वन से आगे बढ़ते हुए हम सेकंड क्वेश्चन को देख लेते हैं। लेट्स सी सेकंड क्वेश्चन में किस चीज की बात करी जा रही है जो कि चोलिस्तान डेजर्ट को लेकर है। Cholistan desert is located at, Cholistan desert कहां पर लोकेट करता है? क्या ये पाकिस्तान में है, भारत में है, यूएई में है या फिर सऊदी अरेबिया में है? रिसेंटली चोलिस्तान डेजर्ट जो है वो न्यूज में था क्योंकि यहां पर अभी एक न्यूज आई थी कि ग्रेट इंडियन बस्टार्ड, जीआईबी जिसे कहते हैं, आप जानते हैं जो ग्रेट इंडियन बस्टार्ड है वो इंडिया में तो मिलता ही है, पाकिस्तान के अंदर भी उसके वेस्ट, बेसिकली हमारा वेस्टर्न रीजन और उनका ईस्टर्न रीजन वहां पर पाया जाता है। पाकिस्तान के चोलिस्तान डेजर्ट में यहाँ पर बेसिकली जो आपके ग्रेट इंडियन बस्टर्ड है उनको दो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को शूट किया गया था अभी। तो यहाँ पे जो हमारे वाइल्ड लाइफ एक्टिविस्ट थे उन्होंने इसके अगेंस्ट में आवाज उठाई थी कि आप इस तरीके का काम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। जीआईबी जो है that is great Indian bustard जो है एक राज्य का स्टेट बर्ड है। किस राज्य का स्टेट बर्ड है? राजस्थान का ये एक स्टेट बर्ड है, ध्यान रखिएगा। और क्रिटिकली एंडेंजर्ड बर्ड इसे माना जाता है और इसी वजह से चोलिस्तान डेजर्ट के अंदर जब ये इस तरीके का इंसिडेंस हुआ और जो कि यहाँ पे शूट किया गया ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को, तो काफी दुखदाई न्यूज थी। लेकिन जो लोकेशन है वो आपसे एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो आंसर क्या होगा आपका? ए। चोलिस्तान डेजर्ट जो है इसे लोकली रोही कहा जाता है, ठीक है, आर ओ एच ए रोही भी कहा जाता है। एक लार्ज डेजर्ट है जो कि सदर्न पार्ट ऑफ जो पाकिस्तान की साइड वाला पंजाब है वहां पर लोकेट करता है। It forms part of the great Thar desert जो कि एक्सटेंड होता हुआ पाकिस्तान की साइड पे जाता है। एंड यहां पर भी आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जैसे कि राजस्थान में मिलते हैं यहां पर भी मिल जाते हैं, तो ध्यान रखिएगा। और साथ ही साथ ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स जो थे इसको लेकर मैंने आपको बता दिए हैं जो कि आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। मैप रिलेटेड क्वेश्चन वैसे सिंपली यहां पर पूछा जा सकता है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, चोलिस्तान डेजर्ट जो है थार डेजर्ट का एक्सटेंशन। आगे क्वेश्चन नंबर थ्री को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो पूछ रहा है रोपेक्स जेटी प्रोजेक्ट कहां पर आया? अभी न्यूज में था रोपेक्स जेटी प्रोजेक्ट रिसेंटली क्या उड़ीसा में आया है, वेस्ट बंगाल में आया है, गुजरात में या फिर तमिलनाडु के अंदर? बताइए।
चलिए, तो recently ministry of port shipping and waterway जो है इसने अपना एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल दिया है for the developing all weather ropax, that is roll on roll off passenger jetty and allied infrastructure, जो कि कनिनली इन भद्रक डिस्ट्रिक्ट एंड, uh, साथ ही साथ तालाचुआ इन केंद्रापाड़ा डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा के अंदर इन एरियाज को सागरमाला इनिशिएटिव के अंदर कनेक्ट करने वाला है। ठीक है, तो यहाँ पर जो रिसेंटली अप्रूवल जो आया है यहाँ पर वो किसके अंदर दिया गया है, उड़ीसा के लिए ये अप्रूवल जो है वो दिया गया है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा ministry of port shipping and waterway के द्वारा ये एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल जो है वो अभी अभी आया है और ये जो प्रोजेक्ट है यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए रोपेक्स ध्यान रखिएगा, ropax here stand for roll on roll off passenger jetty all weather project. चलते हैं उड़ीसा से आगे बढ़ते हुए, एक बार मैप पे भी देख लीजिएगा। सो, यहाँ पे जो एरियाज हैं, भद्रक मैंने आपको बताया है, कनिनली बताया है, देन केंद्रपाड़ा आपको मैंने बता दिया, तालाचुआ बता दिया। ठीक है, तो यहाँ पर इसको लेकर आया जा रहा है। This is Bay of Bengal, ध्यान रखिएगा। अगर आप वैसे कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहते हैं तो इसकी जो टोटल कैपिटल कॉस्ट बताई जा रही है इस पूरे प्रोजेक्ट की वो 110 करोड़ के आसपास की बताई है, जिसमें रोपेक्स जेटी जो है उसको यहाँ पर कंस्ट्रक्ट किया जाएगा, साथ ही साथ यूटिलिटी इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो भी बनाया जाएगा। प्रोजेक्ट जो है ये बेसिकली जो पैसेंजर्स होते हैं उनके लिए जो पहले एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवल करने का जो टाइम 6 घंटे उनको लगा करता था वो अब रिड्यूस होके कितना लगेगा, 1 आवर, 6 घंटे से कम होके टाइम 1 घंटा लगेगा। ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 4। Question number 4 जो है डब्ल्यूपीआई को लेके होलसेल प्राइस इंडेक्स को लेकर पूछा गया है। डब्ल्यूपीआई को लेकर बताएँ कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, डब्ल्यूपीआई को लेकर कौन सा कथन आपका सही है। The WPI tracks prices at the wholesale और फैक्ट्री गेट मंडी लेवल्स। तो डब्ल्यूपीआई क्या ट्रैक करता है वो बताया हुआ है कि कहाँ के होलसेल प्राइसेस को जो फैक्ट्री गेट के मंडी लेवल पे कैलकुलेट किए जाते हैं उसके बेसिस पे डब्ल्यूपीआई को लेके आया जाता है। ये बेसिकली बेसिक प्राइसेस को यहाँ पर ट्रैक करता है जिसमें transportation cost, taxes and retail margin नहीं होते हैं, ये भी पॉसिबल है। WPI pertains to goods and services, WPI जो है वो गुड्स और सर्विसेज को पर्टेन करता है। चलिए, तो अभी न्यूज में सीपीआई और डब्ल्यूपीआई के बारे में बताया हुआ था और डब्ल्यूपीआई सीपीआई के बीच में क्या डिफरेंस होता है ये भी बताया था। काफी बेसिक क्वेश्चन है, लेकिन UPSC में पहले भी डब्ल्यूपीआई सीपीआई के ऊपर क्वेश्चन आए हैं, आगे भी आ सकते हैं, बिकॉज ये आपकी जो बेसिक इकोनॉमिक्स होती है। देखिए दो तरीके की इकोनॉमिक्स हैं, एक इकोनॉमिक्स जिसमें आपकी बुक्स लिखी गई हैं जिसमें इन्फ्लेशन क्या होता है, डब्ल्यूपीआई सीपीआई क्या है, ऐसी चीजें जो कि स्टैटिक नेचर की है, इन सबको दिया गया है। दूसरा आपका इकोनॉमिक होता है जो कि करंट इकोनॉमिक्स होता है, जो कि आपको न्यूज़पेपर में पढ़ने के लिए मिलता है कि रेट्स को कैसे बदला जा रहा है, कितनी कितनी रेट्स करी जा रही हैं, और इकोनॉमिक्स के अंदर कोई नया कॉन्सेप्ट आता है उसके बारे में बताया जाता है, कोई आरबीआई की कोई नई डायरेक्टिव्स या नई पॉलिसीज आती है उसके बारे में बताया जाता है। तो ये आपका स्टैटिक इकोनॉमिक्स का पार्ट है। बात करी जाए होलसेल प्राइस इंडेक्स की, तो होलसेल लेवल पे इन्फ्लेशन जो होता है वो डब्ल्यूपीआई के द्वारा मेजर किया जाता है या फिर कहें होलसेल प्राइस इंडेक्स के द्वारा इसे लेकर आया जाता है। यहां पर देखा गया था it shot up to 7.39% in March on year on year basis. तो मार्च के अंदर ही 7.39% जो था वो शॉट अप हो गया था। डब्ल्यूपीआई ट्रैक करता है प्राइसेस को होलसेल या फिर फैक्ट्री गेट मंडी लेवल के ऊपर, पहली स्टेप में आपकी ठीक हो जाती है।
ये प्राइसेस को ट्रैक करते हैं जिसके अंदर transportation cost, taxes, retail margin नहीं होते हैं, तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। लेकिन इसके अंदर गुड्स और सर्विसेज दोनों को इंक्लूड नहीं किया जाता क्योंकि वो सीपीआई के अंदर किया जाता है। सीपीआई में आपकी गुड्स भी होती है और सर्विसेज भी होती है, लेकिन डब्ल्यूपीआई जो है इसके अंदर आपकी गुड्स होती हैं, सर्विसेज को नहीं कंसीडर किया जाता। आंसर क्या हो जाएगा आपका? A will be the correct answer. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देख लेते हैं। मैंने आपके लिए एक इन्फोग्राफिक भी दिया है जो कि जब पीपीटी आपसे शेयर होती है तो इस इन्फोग्राफिक को आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा और अपने नोट्स के अंदर उनको सेव भी कर लीजिएगा ताकि डब्ल्यूपीआई सीपीआई के बारे में आपको और भी बेहतर जानकारी मिल सके। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को देख लेते हैं। State of the world population report is launched by, किसके द्वारा state of the world population report जो इसको लॉन्च किया गया है? यूएनडीपी के द्वारा, यूएनएफपीए के द्वारा, यूएनजीए के द्वारा या फिर यूएनएससी के द्वारा, बताइए। चलिए, तो United Nation Population Fund flagship state of the world population report जो है उसको यहाँ पर लाया गया है। और क्या कोई मुझे इस बार का टाइटल बता सकता है? तो आंसर तो आपका यूएनएफपीए हो जाएगा, लेकिन इस बार का टाइटल इस रिपोर्ट का अगर कोई बता पाए so that will be really well. This is the first time United Nation report has focused on bodily autonomy, defined as the power and agency to make choices about your body without the fear of violence or having someone else decide for you. तो हमारी जो बॉडी है उसके ऊपर हमारा ही राइट है, बिना किसी डर और वायलेंस के अपनी बॉडी को लेकर हम अपने डिसीजन ले सकते हैं। ऐसा इस बार की state of the world population report का टाइटल भी है, जिसका टाइटल है my body is my own. कई बार डायरेक्टली इस तरीके से टाइटल भी पूछ लिए जाते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि किसके द्वारा रिपोर्ट लाई गई है, टाइटल क्या है, ये सब चीजें आपसे पूछी जा सकती हैं। Nearly half the women from 57 developing countries do not have the right to make decision regarding their bodies, ऐसा इस रिपोर्ट के द्वारा बताया गया है, इंक्लूडिंग जैसे कि कॉन्ट्रासेप्शन को यूज करना है नहीं करना है, हेल्थ केयर को सीक करना है कि नहीं करना है, और इसके अलावा भी जो बॉडीली डिसीजंस होते हैं, ऐसा बताया गया कि जो डेवलपिंग कंट्रीज है, 57 डेवलपिंग कंट्रीज, वहाँ पर 50% वुमेन के पास ये राइट ही नहीं है कि अपनी बॉडी को लेकर वो डिसीजन ले सके, चाहे वो कॉन्ट्रासेप्शन के यूज को लेकर हो, चाहे वो, अ, हेल्थ केयर को लेकर हो, या फिर वो सेक्सुअलिटी को लेकर हो। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इस चीज के बारे में। ऐसा इस रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। टाइटल मैंने आपको बता दिया, कौन लेकर आता है वो भी मैंने आपको बता दिया। B is the correct answer. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, क्वेश्चन नंबर 6 के ऊपर। और क्वेश्चन नंबर 6 पे जाने से पहले जो लोग नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं, मतलब 2022, 2021 के लिए तो मैंने आपको बता दिया, आप रिवीजन सीरीज के लिए जा सकते हैं या फिर आप mock test सीरीज के लिए जा सकते हैं। लेकिन जो लोग 2022 में एग्जाम देने वाले हैं वो अगर क्रैश कोर्स को एनरोल कराना चाहते हैं तो crack UPSC exam in 100 days की सीरीज के अंदर एनरोल करा सकते हैं exam dot NETMOCK dot com के ऊपर, या फिर क्रैश कोर्स जो हमारा 200 डेज का कोर्स है उसके अंदर एनरोल करा सकते हैं। एट द सेम टाइम जो लोग बिल्कुल ए से लेके जेड तक तैयारी करना चाहते हैं, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं, उनके लिए मिशन UPSC 2022 का कोर्स है, जिसमें आपको NCERT से लेके जो आपकी बेसिक बुक्स होती हैं उसकी तैयारी कराई जाती है। So you can go for mission UPSC 2022 या फिर मिशन UPSC 2023। तो क्रैश कोर्स और मिशन UPSC में डिफरेंस यही है कि क्रैश कोर्स में उन लोगों को एनरोल कराना चाहिए जिनको पहले UPSC के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया है, बेसिक चीजें NCERT वगैरह उन्होंने कवर करी है, तो वो 100 या 200 डेज की सीरीज के लिए जा सकते हैं। लेकिन जो लोग बिल्कुल जीरो से तैयारी करना चाहते हैं, बिल्कुल NCERT से अपनी फाउंडेशन बना के चलना चाहते हैं, वो मिशन UPSC 2022 या 2023 के लिए जा सकते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर 6 को यहां पर देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है अभिजीत सिन्हा कमेटी को लेकर पूछा गया। अभिजीत सिन्हा कमेटी किस चीज से रिलेट करती है? कावेरी वाटर डिस्प्यूट को लेकर है, रिन को लेकर है, एनआरसी को लेकर है, या फिर नन ऑफ द अबव किसी और ही एरिया को लेकर है? जल्दी से बताएं। चलिए, तो रिसेंटली नागालैंड की जो गवर्नमेंट है उन्होंने डिसाइड किया है कि एक जॉइंट कंसल्टेटिव कमेटी, जिसे कि जेसीसी कहा जाता है, involving all the traditional tribal bodies and civil society organization for taking an exercise to register the state indigenous inhabitants. रिन के बारे में हम काफी दिनों से डिस्कशन कर रहे हैं। मैं जानना चाहूंगा कि क्या आपको रिन की फुल फॉर्म याद है या नहीं। तो रिन की फुल फॉर्म मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर जरूर और जरूर बताइएगा, बिकॉज इससे मुझे पता चलेगा कि क्या आपको इसके बारे में आइडिया है, क्योंकि अभी हमने 2-3 दिन पहले ही इसके बारे में डिस्कशन किया था। ठीक है, तो यहाँ पे अभिजीत सिन्हा कमेटी जो है वो रिन से रिलेट करती है। कुछ और चीजें जो इस कमेटी के बारे में मैं आपको बता देता हूं। बेसिकली आप जानते हैं जो नागालैंड के अंदर रिन एक्सरसाइज करी जा रही है, इट इज जस्ट लाइक जैसे कि असम के अंदर एनआरसी जो है वो किया जा रहा है। ठीक है, तो ये जो एक्सरसाइज करी जा रही थी अभी कुछ टाइम पहले, नागालैंड के अंदर कुछ ऐसी सिविल बॉडीज थी जिन्होंने यहां पर इस चीज में कहा गवर्नमेंट को कि आप एक बार दोबारा से सोच लीजिए कि रिन की जो पूरी एक्सरसाइज आप कर रहे हैं इसको करने में कहीं आप कोई जल्दबाजी तो नहीं कर रहे। So decision was taken at a meeting on the issue preparing for the RIN. जुलाई 2019 की बात करें, पिछले पिछले से पिछले साल की, द नागालैंड गवर्नमेंट ने रिन को जब लॉन्च किया था, ये असम के NRC that is national register of citizen को का एक डिफरेंट वेरिएशन या एक वेरिएंट के तौर पर ही इसे देखा जा रहा था, क्योंकि जो आपकी इन्फिल्ट्रेशन होती है जो आपके नॉर्थ ईस्ट रीजन में असम है या फिर नागालैंड है या फिर दूसरा राज्य है जिनका बॉर्डर टच होता है वेस्ट बंगाल या फिर जिनका बॉर्डर टच होता है म्यांमार से, वहां से इन्फिल्ट्रेशन काफी ज्यादा होता है और इसी वजह से यहां पर इन राज्यों के अंदर रहने वाले जो इंडिजिनस हमारे लोग हैं उनको होती है परेशानी, क्योंकि रिसोर्सेज जो होते हैं फिर वो बढ़ जाते हैं। ठीक है, exercise was put on hold after some civil society and extremist group जो थे उन्होंने इसे अपोज करना शुरू किया। अब उन्होंने अपोज क्यों किया होगा? देखिए, सिविल सोसाइटी और एक्सट्रीमिस्ट जो ग्रुप्स थे उन्होंने रिन को अपोज करना शुरू किया क्योंकि कहीं ना कहीं वो जो इन्फिल्ट्रेशन था, जो यहां पर लोग बाहर से आ रहे थे, उनको कहीं ना कहीं एनकरेज किया जा रहा था और उनको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करी जा रही थी, जो कि फेक इंडिजिनस सर्टिफिकेट के साथ ऐसे राज्यों के अंदर रह रहे थे, ऐसे राज्यों के अंदर जॉब भी ले रहे थे और इवन गवर्नमेंट स्कीम्स के जो फायदे होते हैं उनको भी यहां पर उनका भी लाभ उठा रहे थे। ठीक है, तो यहां पर जो रिन एक्सरसाइज है वो अभी काफी दोबारा न्यूज में थी रेज्यूम होने की वजह से, और इसी वजह से यहां पर इस कमेटी के बारे में भी डिस्कशन हमारा हुआ है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 7। Question number 7 को देख लेते हैं एक बार जल्दी से।
क्वेश्चन नंबर सेवन जो है वो बात कर रहा है, दो स्टेटमेंट्स देखिए, आपसे पूछा कि बताइए कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। India hosted the thirteenth conference of parties to the convention on migratory species. CMS के ऊपर जो थर्टींथ सीओपी हुई थी उसमें इंडिया ने होस्ट किया था and India was able to successfully list Asian elephant and GIB great Indian bustard and Bengal florican to the appendix one of CMS. तो इंडिया जो था उसने इन तीनों जीवों को यहां पर अपेंडिक्स वन ऑफ सीएमएस के अंदर शामिल कराने में वो सफल रहा था। जल्दी से बताएं। चलिए देखिए, माइग्रेटरी स्पीसीज की बात करिए, अभी हमने देखा था चोलिस्तान के अंदर, पाकिस्तान के अंदर तो उनको मारा जा रहा है, लेकिन इंडिया ने इन माइग्रेटरी स्पीसीज को प्रोटेक्ट करने के लिए काफी सारे कदम उठाए हैं। अगर बात करें जब यहां पे इंडिया ने इसे होस्ट किया था सीएमएस को, तो यहां पे इंडिया ने काफी मेहनत करी थी और तीन जो स्पीसीज थे हमारे Asian elephants, great Indian bustard और बंगाल फ्लोरिकन, इनको अपेंडिक्स वन ऑफ सीएमएस के अंदर डालने में हम सक्सेसफुल रहे थे। इंडिया ने तेरहवीं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज जो थी इसमें होस्ट भी किया था और यहां पर सीएमएस के ऊपर ये सीओपी करी गई थी। दोनों स्टेटमेंट्स हमारे ठीक है, लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहूंगा कि इसका साल क्या था, अगर आप मुझे बता पाए। जब थर्टीन सीओपी हुई थी जिसमें सीएमएस के अंदर जो हमारा बेसिक, अ, आप कह सकते हैं हमारा थीम था, तब इंडिया ने जब इसे होस्ट किया था वो कौन सा साल था? क्या वो दो हज़ार उन्नीस था, दो हज़ार बीस था या दो हज़ार इक्कीस था या कोई और साल था? ये बताइएगा मुझे। वैसे साल नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन ये नॉलेज के लिए पता होना चाहिए। लेकिन पीसीएस EPFO की तैयारी कर रहे हैं और EPFO का तो आपका एग्जाम आने ही वाला है, तो वहां पर ये क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number eight. चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। Consider the following statement about Black Sea. तो ब्लैक सी को लेकर यहां पर आपको बताना है, तो आपको बताना है यहाँ पे जो ब्लैक सी है उसमें इन चारों में से कौन कौन सी कंट्रीज जो है ओपन होती हैं। ये आप तभी बता पाएंगे जब आपने ब्लैक सी का मैप देखा होगा। वैसे आज से आई थिंक दो तीन दिन पहले हमने ब्लैक सी के ऊपर एक क्वेश्चन किया था। बेसिकली क्वेश्चन जो था वो नॉर्थ सी के ऊपर था, लेकिन वो ब्लैक सी के पास पड़ता है, तो मैंने आपको ब्लैक सी के बारे में भी कुछ चीजें जो थी वो दिखाई थी। सी ऑफ अजोव के बारे में भी हमारा डिस्कशन हुआ था अगर आपको याद हो तो। तो जल्दी से मुझे बताएं कौन कौन सी कंट्रीज यहाँ पे जो है वो ब्लैक सी के अंदर खुलती हैं, फिर मैं आपको मैप दिखाऊंगा। Two Russian warships transit the Bosphorus en route to the Black Sea today, और जो पंद्रह स्मॉल वेसल्स थी उन्होंने भी अपना एक ट्रांसफर टू द सी जो था वो यहाँ पे कंप्लीट किया। तो इससे पता चल रहा है कि जो रशिया है वो अपनी नेवल प्रेजेंस जो है वो धीरे धीरे बढ़ाता जा रहा है ब्लैक सी और इसके आसपास के रीजन में, क्योंकि इसके जो रिलेशंस हैं वो काफी टेंस हो चुके हैं और इसी वजह से खासतौर पे बात करी जाए यूक्रेन और वेस्टर्न कंट्रीज के साथ जो रशिया है उसके रिलेशन कुछ ज्यादा खास नहीं है आजकल के टाइम में, टेंशन जो है वो राइज कर रही है और यही रीजन है जिसकी वजह से जो नेवल प्रेजेंस है रशिया के द्वारा ब्लैक सी और इसके आसपास के रीजन के अंदर बढ़ाई जा रही है।
ब्लैक सी को एक बार देख लेते हैं और फिर देखते हैं कौन कौन सी कंट्री यहाँ पे ओपन होती है। तो रशिया तो चांसेस काफी ज्यादा है। तो यहाँ पे आपको रोमेनिया दिख रही है, बुल्गारिया दिख रही है, साथ ही साथ रशिया दिख रही है, आपको जॉर्जिया दिख रही है। सी ऑफ अजोव मैंने आपको बताया था, इसके ऊपर हमने क्वेश्चन डिस्कस किया था। बेसिकली सी ऑफ अजोव को ब्लैक सी का ही एक एक्सटेंशन कहा जाता है, अगर आपको याद आ रहा हो, पिछली बार मैंने आपको यही बताया था। ठीक है, नीचे आपको टर्की भी दिख रही होगी। और अगर अपने क्वेश्चन के ऊपर वापिस आए तो यहाँ पर वही सारी कंट्रीज हैं। जॉर्जिया भी हमने मैप के ऊपर देखी थी, टर्की भी यहाँ पर थी सदर्न साइड में, रशिया नॉर्दर्न साइड में था, रोमेनिया भी हमने देखी थी। ठीक है, तो ये जो चारों कंट्रीज हैं ये ब्लैक सी के साथ बॉर्डर टच करती है। रोमेनिया हो, बुल्गारिया हो, टर्की हो, रशिया हो, जॉर्जिया हो। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा आंसर हमारा क्या था, आंसर will be D, क्योंकि ऑल ऑफ द अबव जो है वो हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। तो यहाँ पे ब्लैक सी और मेडिटेरेनियन सी भी आपको नीचे दिखाई दे रहा होगा, लेकिन मैप के जो क्वेश्चन है वो प्लीज अच्छे तरीके से करिएगा, बिकॉज मैप्स के ऊपर काफी सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर। Now one more question on the map, put the following from east to west. आपको इन चार आइलैंड्स को ईस्ट टू वेस्ट डायरेक्शन के अंदर लगाना है। आपके सामने केमन आइलैंड है, बहामास है, जमैका है, हीटी है। इनके नाम आपने डेफिनेटली सुने होंगे, बट आप में से कुछ ही लोगों ने इनको मैप के ऊपर भी लोकेट किया होगा, और वही लोग जिन्होंने ये एक्स्ट्रा मेहनत करी है वही इसी क्वेश्चन को ठीक कर पाएंगे, चाहे वो इन दस MCQs के अंदर हो या फिर prelims के अंदर हो। तभी मैं कह रहा हूं कि मैप्स को जरूर करिए। यहाँ पे जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा, मैं आपको इतना न्यूज बताता हूं। राउल कैस्ट्रो जो है confirmed that he was handling or handing over the leadership of all the power Cuban Communist Party to a younger generation. तो यहाँ पे जो राउल कास्ट्रो है काफी टाइम से क्यूबा के अंदर पावर को होल्ड किए हुए हैं, तो वो यंगर जनरेशन को पावर जो है वो यहाँ पर हैंड ओवर कर रहे हैं, ऐसा उनके द्वारा कहा जा रहा है। ये पूरी न्यूज थी बेसिकली। तो क्यूबा जो था वो खासतौर पे काफी न्यूज में था। क्यूबा जो है नॉर्थर्न कैरिबियन में लोकेट करता है, कैरिबियन सी में, गल्फ ऑफ मैक्सिको के पास। और यहाँ पे जो इसकी कैपिटल सिटी है Havana is the largest city and the capital, जो कि अभी मैं आपको मैप के ऊपर भी दिखाने वाला। देखिए इसके आसपास में दूसरे आइलैंड्स भी हैं जिनकी लोकेशन आपको पता होना काफी जरूरी है। हमें ईस्ट टू वेस्ट लगाना है तो एक बार मैप के ऊपर आ जाते हैं, वहां से हम इसको अच्छे से बेसिकली मैप कर पाएंगे। तो east to west, north south ये होता है, तो हमें इस डायरेक्शन के अंदर लगाना है। सबसे पहले कौन सा ईस्ट में देखेंगे तो हीटी सबसे पहले है, फिर किसका नंबर आता है, फिर बहामास का आता है, फिर किसका आता है, फिर जमैका का आता है, फिर आपका केमन आइलैंड होता है, क्यूबा जो है और हवाना जो है, इसके बारे में आपको बता ही चुका हूं। तो एक बार अपना मैप के ऊपर देख लेते हैं ये सारे, और फिर आंसर को भी देख लेते हैं। अब एक बार इसे दोबारा देखिए और बताइए क्या आंसर होगा। यस, तो यहाँ पे सबसे पहले तो आपको समझ में आ जाएगा हीटी जो है वहां से स्टार्ट हो रहा है, सबसे ईस्टर्न मोस्ट यही था। फिर आपका बहामास जमैका ऑलमोस्ट आसपास ही थे। बहामास जो है उसका स्ट्रेच ज्यादा है, इसी वजह से बहामास को पहले कंसीडर करेंगे, Jamaica and then Cayman Island आपका आंसर हो जाता है।
So D will be your correct answer, ध्यान रखिएगा। ठीक है, मैप को जरूर देखते रहिए बिकॉज मैप के ऊपर आपको ये चीजें और भी अच्छे तरीके से दिखाई देंगी। मैं कोशिश करता हूँ ऐसे आपको इंडिया और वर्ल्ड की जो जो चीजें हम डिस्कस करें उसके यहाँ पे स्नैपशॉट आपको दिखाता रहा हूँ, ताकि धीरे धीरे करके भी रोज अगर एक दो क्वेश्चन मैप के कवर करते हैं और संडे को दस क्वेश्चन कवर करते हैं तो बारह एरियाज तो आपके एक हफ्ते के अंदर कवर हो जाते हैं। लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जो कि M K four four eight two के बारे में है, रिसेंटली न्यूज में थी, जो कि हमारे लिए काफी अच्छी खबर है। क्या ये कोई एंटी सैटेलाइट मिसाइल है, टॉर्पीडो है, एंटी टैंक मिसाइल है या फिर कोविड की कोई ड्रग है? जल्दी से बताइए। चलिए देखिए answers I am pretty sure आपको पता होंगे and it is a really really good news, क्योंकि कोविड नाइनटीन के टाइम पे experimental antiviral drug M K four four eight two जो है यहाँ पर इसके ऊपर स्टडीज करी गई और देखा गया सिग्निफिकेंटली डिक्रीज देखा गया वायरस का levels and disease damage on the lungs. आप जानते हैं कोविड नाइनटीन जो है, जब ये बीमारी किसी को होती है, ये जो आपका जो कंटेमिनेशन है वो होता है, तो सबसे पहले जो है प्रॉब्लम लंग्स को होती है। तो जब भी केसेस जो देखे हैं जहां पे फर्टिलिटी काफी ज्यादा हुई है तो उसके अंदर लंग्स के अंदर इन्फेक्शन हो या लंग्स को डैमेज हो, वो सबसे पहले देखा जाता है। तो उस चीज को रोकना काफी जरूरी था। बहुत से लोग जो ऐसे हैं जो कि कोविड नाइनटीन से रिकवर कर जाते हैं, वहां पर लंग्स तक उनके बात ही नहीं जाती, लेकिन जब लंग्स के ऊपर अटैक होता है या डैमेज वहां पे होना शुरू होता है तो बचने के चांसेस कंपेरेटिवली कम हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो M K four four eight two है उसके ऊपर जो स्टडीज करी गई उसमें यही देखा गया कि लंग्स जो है उनको बचाया जा सकता है, वहां पर इन्फेक्शन जो है SARS CoV two that is corona virus का वो कम देखा गया है। ठीक है, according to the new study जो कि करी है from the scientist from US National Institute of Health. तो US National Institute of Health N I H जिसको कहा जाता है, वहां पे ये स्टडी करी गई और ये पाया गया। साइंटिस्ट जो थे उन्होंने फाउंड किया कि M K four four eight two जो है इसके ट्रीटमेंट से ये बेसिकली काफी इफेक्टिव ट्रीटमेंट है when provided up to twelve hours before और twelve hours after infecting the hamster with SARS corona virus. तो जो हैमस्टर्स थे उनके ऊपर ही स्टडी करी गई, कोरोना वायरस से उनको इन्फेक्ट किया गया और बारह घंटे पहले और बारह घंटे बाद उनकी क्या सिचुएशन थी, वहां पर जो रिजल्ट्स हैं वो काफी पॉजिटिव आए। तो आंसर क्या हो जाएगा, कोविड ड्रग इसको कहा जाएगा। डी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है,
Current affairs की सीरीज में ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल पे हम पहुंच चुके हैं। चलिए एक बार टॉपिक्स देख लेते हैं जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो डिस्कशन हमारा करेंसी प्रैक्टिसेस मॉनिटरिंग के बारे में रहने वाला है। फास्टैग को डिस्कशन करते हुए एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी के बारे में जानेंगे। ग्लोबल डायबिटीज कॉम्पैक्ट को डिस्कस करेंगे। जन अनुशासन पखवाड़ा के बारे में डिस्कशन होगा। Under water neutrino telescopes, Lingaraj temple, Indian temple style Fukushima power plant और वाटर हॉर्स के स्टेटस के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करने वाले हैं। दो स्टेटमेंट्स देखिए पूछा है कि बताइए करेक्ट स्टेटमेंट आपकी कौन सी है, कौन सा कथन आपका सही है। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. पहली स्टेटमेंट कहती है currency practices monitoring is released by United States. तो करेंसी प्रैक्टिसेस मॉनिटरिंग करके कोई चीज है जो कि यूनाइटेड स्टेट्स के द्वारा रिलीज करी जाती है और ये एक तरीके की लिस्ट है जिसके अंदर इंडिया भी लिस्टेड है। सोचिए इसके बारे में, फिर करते हैं डिस्कशन।
चलिए देखिए, करेंसी प्रैक्टिसेस मॉनिटरिंग लिस्ट जो है ये इसी को ही करेंसी मैनिपुलेटर वॉच लिस्ट भी कहा जाता है। So it is basically a list जिसको करेंसी प्रैक्टिसेस मॉनिटरिंग लिस्ट या फिर करेंसी मैनिपुलेटर्स वॉच लिस्ट कहा जाता है, और ये यूएस, यूनाइटेड स्टेट्स अमेरिका के द्वारा जारी करी जाती है। रिसेंटली यूएस ने 11 कंट्रीज को इसके अंदर रखा है, ऐसे देशों को इसके अंदर रखा है जो यूनाइटेड स्टेट्स के हिसाब से करेंसी को मैनिपुलेट करते हैं, और इंडिया भी इस लिस्ट के अंदर शामिल है। तो आंसर क्या हो जाएगा? दोनों स्टेटमेंट्स आपके यहाँ पे करेक्ट है, so C will be the correct answer. ध्यान रखिएगा, India was on this list in the December 2020 report as well. तो जो पिछले साल दिसंबर 2020 के अंदर 4 महीने पहले जब ये रिपोर्ट आई थी तब भी इस लिस्ट के अंदर इंडिया का नाम शामिल था। 2019 की बात करें, इंडिया को तब इस लिस्ट में से रिमूव कर दिया गया था, लेकिन 2020 में इसे दोबारा से शामिल किया गया और 2021 में ये जो लिस्ट है इसके अंदर जो इंडिया है उसका नाम हटाया नहीं गया। चलिए, सो फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर सी हो जाता है। ध्यान रखिएगा, इसका मतलब क्या है, there will be pressure on RBI to cut down intervention, allow the rupee to appreciate. Basically यहाँ पर यूएस जो है वो इंडिया को टारगेट कर रहा है और ये हमारे ऊपर एलिगेशन लगाए जा रहे हैं कि हम लोग जो है वो करेंसी को बहुत ज्यादा मैनिपुलेट करते हैं। अब क्या इस लिस्ट में होने का मतलब ये है कि यूएस जो है हम पे किसी तरीके की रिस्ट्रिक्शन है, इम्पोजिशन जो है वो लगाएगा, सैंक्शंस लगाएगा? नहीं, इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है कि कुछ जो रिस्ट्रिक्शंस हैं या फिर कुछ सैंक्शंस जो हैं वो यहाँ पर यूएस के द्वारा लगाए जाते हों, लेकिन एक साइकोलॉजिकल प्रेशर क्रिएट करने की कोशिश करी जाती है। दूसरी कंट्रीज जो इस लिस्ट में शामिल है, मैं आपको दो तीन नाम बताता हूँ। एक तो इंडिया हो गया, ठीक है, कुछ मेजर कंट्रीज के नाम मैं आपको बताऊंगा, बाकी मैं आपसे एक्सपेक्ट करूंगा जो नॉन मेजर कंट्रीज है उनके नाम आप मुझे बताइएगा। तो इंडिया है, इसके अंदर जापान है, चाइना है, इसके अंदर जर्मनी भी है, ठीक है, साथ ही साथ इसके अंदर आपका इटली भी है। 11 कंट्रीज हैं, 5 कंट्रीज के नाम मैंने आपको बता दिए हैं। रिमेनिंग 6 कंट्रीज जो हैं उनके नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इसके अंदर काफी इंपॉर्टेंट कंट्रीज है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसके अंदर कौन-कौन सी कंट्री शामिल है, कौन-कौन सी कंट्री शामिल नहीं है। रिमेनिंग 6 कंट्रीज के नाम जरूर बताइएगा। चलते हैं हम अपने सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। सेकंड क्वेश्चन जो है हमारा वो फास्टैग को लेकर है। पूछा गया फास्टैग को लेकर दो स्टेटमेंट्स आपके सामने बताएं, कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका यहाँ पर सही है। रिसेंटली न्यूज थी, union government told the Bombay High Court that making FASTag mandatory for the for all the vehicle does not breach a citizen's fundamental right to freedom of movement in any way. तो बेसिकली यहाँ पे एक याचिका दायर करी गई थी जिसमें कहा गया था कि जो फास्टैग है इसकी वजह से जो फ्रीडम ऑफ मूवमेंट है वो कहीं ना कहीं हैम्पर हो रहा है अगर हम फास्टैग को मैंडेटरी कर देते हैं तो। तो बेसिकली जो यहाँ पर जो बात रखी गई थी उसमें यह कहा गया था कि फास्टैग को मैंडेटरी नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसे मैंडेटरी करके जो हमारा एक फंडामेंटल राइट है, that is fundamental right to freedom of movement, उसको यहाँ पर कहीं ना कहीं हैम्पर किया जा रहा है, उसको कहीं ना कहीं ब्रीच किया जा रहा है। तो यहाँ पर जो आपकी यूनियन गवर्नमेंट है उन्होंने बॉम्बे हाई कोर्ट को जवाब दिया कि देखिए फास्टैग मैंडेटरी करने से किसी भी तरीके का फंडामेंटल राइट जो है वायलेट नहीं हो रहा है। क्वेश्चन जो है फास्टैग के बारे में देख लेते हैं। पहली स्टेटमेंट कहती है फास्टैग जो है एक रीलोडेबल टैग है, ठीक है, हो सकता है। Second, it used infrared technology, इसके अंदर इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाता है जिसके थ्रू आने वाले व्हीकल्स का जो फास्टैग जो उसके विंडशील्ड के ऊपर टैग लगा होता है उसको रीड कर लिया जाता है। अब ये क्या, ये स्टेटमेंट ठीक है या नहीं है, सोचिए इसके बारे में, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए देखिए आर एफ आई डी मैंने आपको पहले भी बताया था, रेडियो वेव्स का इसके अंदर इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, इंफ्रारेड टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं किया जाता। तो यहाँ पे आर एफ आई डी का इस्तेमाल किया जाता है to read and capture the information जो कि इन टैग्स के अंदर स्टोर होती है। तो सेकंड स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है, बट यस जैसे आपके प्रीपेड सिम्स होते हैं उसी तरीके से फास्टैग भी जो है ये एक रीलोडेबल टैग होता है जिसके अंदर जो आप, अम, अमाउंट है उसे डलवा सकते हैं और बार बार उसे यूज कर सकते हैं टोलिंग बूथ्स के ऊपर, ठीक है। FASTag ensure seamless traffic movement, क्योंकि यहाँ पर जैसे हम पहले रुक के पेमेंट किया करते थे उसमें बहुत ज्यादा टाइम लगता था, कई बार चेंज होता था, कई बार नहीं होता था, और उसी चक्कर में जो टाइम वेस्टेज है वो जो पीछे गाड़ियां खड़ी होती थी उनका भी काफी ज्यादा हो जाता था। इसी चीज को रोकने के लिए जो टेक्नोलॉजी है इसको लेकर आया गया है। विदेशों में भी बहुत जगह पर इस तरीके की टेक्नोलॉजी को यूज किया जाता है। तो बेसिकली दूर से ही कैमरा जो है वो रीड कर लेते हैं और आपकी जो मूवमेंट है वो काफी ईजी हो जाती है, ठीक है। Right to freedom of movement जो है वो गारंटी किया गया है आर्टिकल 19 के अंदर, ठीक है, क्योंकि right to freedom of movement की बात करी गई थी तो आर्टिकल 19 ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर आता है। इट एंटाइटल्स एवरी सिटीजन कि वो फ्रीली मूव कर सकते हैं throughout the territory of the country. तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, पहली स्टेटमेंट ठीक, second statement incorrect, answer will be A. चलिए चलते हैं हम अपना थर्ड क्वेश्चन के ऊपर। This is the FASTag. Question number 3 को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 3 जो है एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी के बारे में है, एक अच्छी न्यूज भी है यहाँ पर, देख लेते हैं। एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी के बारे में पूछा है कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे जो टॉपिक है उसको आपको अंडरलाइन करना है और साथ ही साथ जो चीज पूछी गई है उसको सर्कल में डालना है। दो स्टेटमेंट है, देखते हैं one by one. India and the UK entered into an extradition treaty in 1992। तो यूनाइटेड किंगडम के साथ इंडिया ने इस ट्रीटी को 1992 में ही साइन कर लिया था, पॉसिबल है। In India the extradition of a fugitive criminal is governed under the Indian Extradition Act 1962। तो जो एक्स्ट्राडिशन किया जाता है वो हमारे यहाँ पर इंडियन एक्स्ट्राडिशन एक्ट 1962 के हिसाब से किया जाता है। सोचिए इसके बारे में क्या आंसर हो सकता है, फिर करते हैं डिस्कशन। रिसेंटली वैसे मैं आपको न्यूज बता देता हूँ, यूके का जो होम डिपार्टमेंट है उन्होंने नीरव मोदी को एक्स्ट्राडाइट करने के लिए जो अप्रूवल है वो दे दिया है। जो नीरव मोदी हैं एक डायमंड मर्चेंट हुआ करते थे इंडिया के अंदर, और कहा गया कि पीएनबी के अंदर जो 13,758 करोड़ का फ्रॉड हुआ है वो उसके लिए रिस्पॉन्सिबल है। तो एक तरीके से हमारे लिए वो इकोनॉमिक ऑफेंडर है, ठीक है। इकोनॉमिक ऑफेंडर कौन होते हैं? जिनके अगेंस्ट में वारंट इशू कर दिया गया हो, साथ ही साथ जो इंडिया छोड़ के भाग चुके हों और जो मिनिमम 100 करोड़ सौ करोड़ के गबन के लिए रिस्पॉन्सिबल ठीक है, सौ करोड़ से ज्यादा का फ्रॉड यहाँ पर इन्वॉल्व है और इनके नाम पर दिया गया है, इसी वजह से वो आपके इकोनॉमिक ऑफेंडर भी हो जाते हैं। एक्स्ट्राडिशन प्रोसेस में क्या होता है, एक्स्ट्राडिशन प्रोसेस में एक कंट्री और दूसरी कंट्री जो है इसी चीज को लेकर बात करते हैं कि हमारे यहाँ से एक इंडिविजुअल है जो हमारे यहाँ से क्राइम करके भागा है और आपकी कंट्री में छिपा है, आप उसे प्लीज वापस करें, उसका प्रत्यार्पण करें, ठीक है। तो इसमें यूजुअली ये भी होता है कि जो फर्स्ट कंट्री है यहाँ पर जो इसकी इंटरपोल एजेंसी होती है वो कंट्री बी की इंटरपोल एजेंसी से जो कॉन्वर्सेशन होती है, जो कम्युनिकेशन होती है, वो करती है, पूरी इंफॉर्मेशन उनको देती है कि क्या क्या फ्रॉड जो है इस व्यक्ति के द्वारा किए गए जिसको यहाँ पर वापस बुलाने की बात करी जा रही है, ठीक है। तो हमारे यहाँ पे जो काम है सीबीआई की जो विंग है इंटरपोल की, उसको ये काम दिया गया था ताकि फर्दर इंटरपोल से नीरव मोदी और इनके साथ साथ जो दूसरे लोग हैं जो कि किसी न किसी फ्रॉड की वजह से इकोनॉमिक ऑफेंडर लिस्ट के अंदर आ गए हैं और इंडिया से बाहर भाग चुके हैं, जिनके अगेंस्ट में वारंट भी इशू किया जा चुका है, उनकी जो इन्फॉर्मेशन है वो उनके साथ इंटरपोल के साथ शेयर करी गई है। अब आते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर वापस। एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी की बात करें तो इंडिया ने यूके के साथ और यूके के साथ साथ बाकी दूसरी काफी सारी कंट्रीज जिनके साथ एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी को साइन किया है, यूके के साथ साथ ऑस्ट्रेलिया के साथ, बांग्लादेश के साथ, यूएस के साथ भी इस ट्रीटी को साइन किया गया है। उन्नीस सौ बयानवे में ही इंडिया ने यूके के साथ इस ट्रीटी को साइन कर लिया था, तो पहली स्टेटमेंट हो जाती है ठीक। और इंडिया के अंदर जो पूरा एक्स्ट्राडिशन का प्रोसेस होता है जो चलाया जाता है फ्यूजिटिव क्रिमिनल के अगेंस्ट में, वो इंडियन एक्स्ट्राडिशन एक्ट 1962 के हिसाब से चलाया जाता है। तो आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा सी, दोनों स्टेटमेंट्स आपकी यहाँ पर ठीक हो जाती है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर पे चलते हैं। देखिए यहाँ पर वन बाय वन आप जो MCQs है उनके अंदर डेली बेसिस पे अच्छा परफॉर्म करते रहते हैं, अपने आप को एनालिसिस करते रहते हैं, then definitely current affairs के अंदर जो आपके मार्क्स हैं वो काफी ज्यादा इंप्रूव हो जाएंगे जब prelims का एग्जाम आपके सामने आता है। इवन दो अगर आप पीसीएस या दूसरे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं वहां पर भी आपको हेल्प मिलेगी। लेकिन कंडीशन यही होती है कि एक तो आपको हार नहीं माननी है, आपको डेली बेसिस पे क्वेश्चंस को सोल्व करना है और डेली बेसिस पे आपको अपने स्कोर को इंप्रूव करने की कोशिश करनी है, ठीक है। हो सकता है आप जीरो का स्कोर कर रहे हो, वन टू थ्री फोर का स्कोर कर रहे हो, जो कि मैं मानता हूं कि कम स्कोर है, लेकिन बिलीव मी शुरुआत छोटे से ही होती है एक बहुत बड़ी चीज की। तो दस तक पहुंचने के लिए जो सीढ़ी होती है वो आपकी जीरो से ही शुरू होती हुई जाती है, ठीक है। तो zero one two three four से चलते चलते ही आप इवेंचुअली टेन आउट ऑफ टेन तक पहुंचेंगे और prelims को भी क्रैक कर पाएंगे। लेकिन उसके लिए आपको इस पूरे प्रोसेस से होकर गुजरना पड़ेगा, जिसमें शुरुआत में आपको जीरो, फिर वन टू थ्री फोर ये सब मार्क्स देखने पड़ेंगे। लेकिन अगर आप यहीं पे हार मान जाते हैं बीच में ही, तो डेफिनेटली इंप्रूव नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर बिना हार माने, बिना इस चीज को दिल पे लिए हुए कि मार्क्स कम आ रहे हैं, आप अगर इंप्रूव करते जाते हैं, एनालिसिस जो है वो करते जाते हैं कि अगर मेरे आज सेवन मार्क्स कटे, सात क्वेश्चन गलत हुए, तो वो किस वजह से हुए, अगर आप उस चीज को एनालिसिस करते हैं, देखते हैं कि मार्क्स कहां पर कट रहे हैं और फिर इंप्रूव करने की कोशिश करते हैं, बिलीव मी धीरे धीरे मार्क्स आपके इंप्रूव होना शुरू हो जाएंगे और eventually you will start getting nine out of ten, eight out of ten, ten out of ten और prelims के अंदर भी जो आपके मार्क्स हैं वो ईजिली वन फोर्टी प्लस तक पहुंच जाएंगे। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर।
क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें तो global diabetes compact to better fight the disease while marking the centenary of the discovery of insulin is launched by. तो ये पर्टिकुलर जो आपका ग्लोबल डायबिटीज इंपैक्ट है जो कि आपकी इस डिसीज को फाइट करने के लिए लेके आया गया, ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, जल्दी से बताइए। ग्लोबल डायबिटीज इंपैक्ट के बारे में, कॉम्पैक्ट के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, जल्दी से बताएँ क्या आंसर होगा, फिर मैं आपको डायबिटीज के बारे में भी कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो देने वाला हूँ। चलिए, सो यहाँ पर वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया है global diabetes compact to better fight the disease while making the centenary of the discovery of insulin. तो इंसुलिन जो है इसको मिले हुए अब इसको सौ साल हो चुके हैं, इसी चीज को लेकर ही ग्लोबल डायबिटीज कॉम्पैक्ट जो था इसको लॉन्च किया गया। Programme was launched at the global diabetes summit which is also co hosted by government of Canada. तो यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ कनाडा जो थी वो भी इसके अंदर शामिल थी। डायबिटीज की बात करें, डायबिटीज जो है क्या ये कम्युनिकेबल डिसीज है? नहीं, diabetes is a non communicable disease, ध्यान रखिएगा। यहाँ पे पहले तो आपका आंसर जो है वो मैं ए कर देता हूं, A is the correct answer. और साथ ही साथ नॉन कम्युनिकेबल डिसीज है that occurs either when the pancreas does not produce enough insulin. जब पेनक्रियाज जो होता है वो इनफ मात्रा में, एम्पल मात्रा में इंसुलिन को प्रोड्यूस नहीं करता है। अब इंसुलिन क्या होता है? इंसुलिन एक हार्मोन होता है जो कि ब्लड शुगर को, ग्लूकोज को बॉडी के अंदर रेगुलेट करता है, ठीक है। अब जब वो ब्लड शुगर को या फिर ग्लूकोज को रेगुलेट करने वाला जो हार्मोन है वो रिलीज नहीं होगा तो ब्लड शुगर जो है वो काफी ज्यादा भी हो सकती है, राइट। तो यहां पर बेसिकली पेनक्रियाज जब इस इंपॉर्टेंट हार्मोन जिसको इंसुलिन कहा जाता है इसको प्रोड्यूस नहीं करेगा तो body can not effectively use the insulin it produces, तो वहां पर बॉडी के अंदर प्रॉब्लम होनी आपकी शुरू हो जाएगी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, pancreas does not produce enough insulin non communicable disease diabetes के अंदर, और ये जो इंसुलिन है ये काफी जरूरी होती है ब्लड शुगर को रेगुलेट करने के लिए, ठीक है। एंड इसकी वजह से क्या होता है, बॉडीली फंक्शंस जो है वो चेंज होने लगते हैं, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा ए। तो यहाँ पर W H O global diabetes compact के बारे में ध्यान रखिएगा। यहाँ पे दो तरीके की डायबिटीज होती है, आपने सुना होगा टाइप वन डायबिटीज होती है और टाइप टू डायबिटीज होती है, ठीक है। तो दो तरीके की डायबिटीज, पहली डायबिटीज वो होती है जब आपका पेनक्रियाज, जब भी यहाँ पे जो पेशेंट है उनका पेनक्रियाज, जिनको डायबिटीज है उनका जो पेनक्रियाज है वो सफिशिएंट इंसुलिन को प्रोड्यूस नहीं करता, सफिशिएंट इस इंपॉर्टेंट हार्मोन को प्रोड्यूस नहीं करता। उस केस में क्या होता है, उस केस में आर्टिफिशियल तौर पे आपने देखा होगा कि लोग जो है इंजेक्शन जो है उसके थ्रू इंसुलिन जो है अपनी बॉडी के अंदर डालते हैं, इंसुलिन जो हार्मोन होता है अपनी बॉडी के अंदर डालते हैं और फिर वो जो है ब्लड शुगर लेवल को रेगुलेट करता है। सेकेंड टाइप की डायबिटीज में क्या होता है, टाइप टू डायबिटीज कहते हैं। Type two diabetes is the most common type of diabetes. इस कंडीशन के अंदर body does not use insulin properly, body हमारी जो है वो इंसुलिन को प्रॉपरली यूज नहीं कर पाती। This is called insulin resistance.
Main reason for the occurrence of this type two diabetes is due to obesity और लैक ऑफ एक्सरसाइज। जब हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं या फिर ओबेसिटी हो जाती है बॉडी के अंदर, मतलब हम जो है जितनी इंसुलिन बेसिकली हमें यूज करनी चाहिए, हमारी बॉडी को यूज करनी चाहिए, वो हम प्रॉपर तरीके से यूज नहीं कर पाते, इसी वजह से इंसुलिन रेजिस्टेंस जो है वो हमारी बॉडी के अंदर होना शुरू हो जाता है। ध्यान रखिएगा, this is the type two diabetes जो कि ज्यादा कॉमन होती है। तो आपने इस वाले केस को कम देखा होगा जब लोग जो इंजेक्शन है वो अपने साथ लेके घूमते हैं और वहां पर अपने आप को बीच-बीच में इन इंजेक्शंस को देते रहते हैं ताकि जो ब्लड शुगर लेवल है उसे रेगुलेट करके रखा जाए। ठीक है, चलिए तो आंसर आपका ए है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के ऊपर, जो कि बात कर रहा है which of the following state has announced Jan Anushasan Pakhwada. Orissa, Rajasthan, Madhya Pradesh या फिर महाराष्ट्र। किस राज्य ने जन अनुशासन पखवाड़ा को अभी अनाउंस किया, बताएं। चलिए तो यहाँ पे जन अनुशासन पखवाड़ा हो या फिर इसे कहा जाता है पब्लिक डिसिप्लिन फोर्टनाइट, ये राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा अनाउंस किया गया है। डिसीजन लिया गया है ऑन the day जब स्टेट ने दस हजार new cases for the very first time Covid nineteen pandemic जब से शुरू हुआ है, पहली बार यहाँ पर दस हजार न्यू केसेस जो है वेरी फर्स्ट टाइम देखे गए हैं और इसी वजह से ये पर्टिकुलर अनुशासन पखवाड़ा जो है इसको लॉन्च किया गया है ताकि लोग अब ध्यान रख सकें इस चीज को। तो यहाँ पे बेसिकली कल ही ये कंप्लीट हुआ, इसी वजह से न्यूज में था। जन अनुशासन पखवाड़ा जो था बेसिकली अप्रैल सिक्सटीन छह बजे से शाम को शुरू कर दिया गया था और कल सुबह पांच बजे ये कंप्लीट हुआ, कंक्लूड हुआ और राजस्थान के अंदर लेके आया गया था क्योंकि कोविड नाइनटीन केसेस जो थे वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो रहे थे। इसके अंदर गवर्नमेंट ने किसी भी तरीके का लॉकडाउन, किसी भी तरीके का कर्फ्यू जो था वो यहां पर इसको नहीं कहा, क्योंकि इसके अंदर लॉकडाउन के फीचर भी थे इस जन अनुशासन पखवाड़ा के अंदर, कर्फ्यू के फीचर भी थे इसके अंदर, तो ना ही इसे पूरे तरीके से लॉकडाउन कहा जा सकता था, ना ही इसे पूरे तरीके से कर्फ्यू कहा जा सकता था। इसी वजह से इसे कोई तीसरा नाम दे दिया गया, जन अनुशासन पखवाड़ा। ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? B will be the correct answer. Question number six पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलने से पहले मैं आपको यही कहूंगा कि mock test की जो सीरीज है उसमें आप एनरोल कर सकते हैं। अदरवाइज भी mock test जो है वो प्लीज जरूर दीजिएगा, बिकॉज अपकमिंग एग्जाम के लिए अभी mock test देना काफी जरूरी है। जो लोग नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं और अगर आपके बेसिक्स क्लियर है लेकिन आप उसको फर्दर एनहेंस करना चाहते हैं, बेसिक से आगे की पढ़ाई करना चाहते हैं, then you can go for the crash courses जो कि आपका हंड्रेड डेज और टू हंड्रेड डेज के जो कोर्सेज हैं उसमें आप एनरोल करा सकते हैं। ये दोनों कोर्सेज जो है क्रैश कोर्सेज हैं। लेकिन अगर बेसिक्स से आप बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करके तैयारी करना शुरू करना चाहते हैं तो आप मिशन UPSC 2022 या फिर मिशन UPSC 2023 के अंदर एनरोल करा सकते हैं exam dot NETMOCK dot com के ऊपर। ठीक है, तो यहाँ पे क्रैश कोर्सेज जो हैं, जिन लोगों को बेसिक नॉलेज है, NCERTs वगैरह पढ़ी हुई हैं और थोड़ा बहुत आइडिया है UPSC के बारे में, आप क्रैश कोर्स के लिए चले जाइएगा। लेकिन जिन लोगों को बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं, वो कोशिश करिएगा मिशन UPSC 2022 के अंदर जाने की। इसमें मेंस का जो कंपोनेंट है वो भी एडेड है, तो prelims के साथ मेंस की भी तैयारी होगी और इसमें मेरी जो गाइडेंस है वो भी आपके पास अराउंड द ईयर पूरे साल रहने वाली है।
चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं, बात कर रहा है which country launched one of the world's biggest under water neutrino telescope, जिसको कि Baikal GVD that is gigaton volume detector in the water of lake Baikal कहा जाता है। ठीक है, तो जल्दी से बताएँ किस कंट्री के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है और क्या है ये, ये भी आपको बता दिया, अंडर वाटर न्यूट्रिनो टेलीस्कोप है, बैकाल जीवीडी जो है वो इसे कहा जाता है। जल्दी से बताएँ, क्या रशिया के द्वारा लाया गया है, मंगोलिया, चाइना या फिर कजाकिस्तान? चलिए, सो कंस्ट्रक्शन जो है इस टेलीस्कोप का वो 2016 में शुरू किया गया था और यहाँ पे मिशन था कि हमें fundamental particles, elusive fundamental particles जो हैं उसको डिटेल में स्टडी करना है, जिसको कि न्यूट्रिनोज कहा जाता है। ठीक है, और बेसिकली ये भी कोशिश करी जा रही थी कि ये जो न्यूट्रिनोज हैं इनके सोर्सेज क्या हैं उसका पता लगाना भी एक इसके अंदर ऑब्जेक्टिव को रखा गया था। इसी वजह से आपका न्यूट्रिनो टेलीस्कोप जिसको कि बैकाल जीवीडी कहा जाता है, ये कुछ दिन पहले भी न्यूज में था, हमने इसके बारे में डिस्कशन किया था, ये लॉन्च किया गया है रशिया के द्वारा। ठीक है, ध्यान रखिएगा, ए आपका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाता है। चलिए तो यहाँ पे चलते हैं एक बार, क्योंकि बैकाल के बारे में बात हुई है तो ये देखिएगा लेक बैकाल की लोकेशन रशिया के अंदर कहाँ पर है। ठीक है, मंगोलिया है नीचे, अफगानिस्तान है, चाइना भी यहाँ पर है, बॉर्डर टच हो रहा है। तो ये क्वेश्चन मैप रिलेटेड भी आपका बन सकता है लेक बैकाल के ऊपर, तो इसको ध्यान से देख लीजिएगा। चलते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number seven. Question number seven को देख लेते हैं। पूछा गया है, आप बताएँ लिंगराज टेम्पल के बारे में करेक्ट स्टेटमेंट आपकी कौन सी है। ये जो टेम्पल है ये लॉर्ड विष्णु को डेडिकेट किया गया है, हो सकता है। It is believe to have been built by Somvanshi king Yayati the first, हो सकता है किस किंग के द्वारा बनाया गया वो बताया हुआ है, और ये आंध्र प्रदेश के अंदर लोकेट करता है। बताइए आपकी करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, कौन सा कथन सही है, फिर इसको डिस्कस करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे रिसेंटली उड़ीसा गवर्नमेंट ने पब्लिक एंट्री जो है वो लिंगराज टेम्पल के अंदर रिस्ट्रिक्ट कर दी है, क्योंकि कोरोना वायरस के जो केसेस है वो नए नए केसेस, नोवल कोरोना वायरस के जो पॉजिटिव केसेस हैं वो आए दिन बढ़ते जा रहे हैं। ऐसा स्टेप पहले भी लिया गया था। In August 2020 the government decided to give a facelift to the temple akin to its pre 350 year structure status. और सिर्फ इसी मंदिर में नहीं, बाकी काफी सारे मंदिरों के अंदर जो रिस्ट्रिक्शन किया गया था एंट्री का वो कोरोना की वजह से पहले भी किया जा चुका था, लेकिन बीच में जब केसेस कम होने लगे हमने अपने जो टेम्पल्स थे और साथ ही साथ जो दूसरे पब्लिक प्लेसेस थे उनको ओपन करना शुरू किया, लेकिन अभी केसेस दोबारा से बढ़ रहे हैं, इसी वजह से रिस्ट्रिक्शन जो है वो दोबारा से लगाई गई है। अब यहाँ पे लिंगराज टेम्पल है, तो लिंगराज टेम्पल से नाम से ही आपको पता चल रहा है कि यहाँ पे ये जो पर्टिकुलर टेम्पल होगा, क्योंकि लिंगराज शिवलिंग से आपको समझ में आ जाएगा, तो ये लॉर्ड शिवा को डेडिकेट किया गया, लॉर्ड विष्णु को नहीं, तो पहली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाती है। लेकिन यहाँ पर जो सोमवंशी किंग ययाति द फर्स्ट है उनका नाम बिल्कुल सही दिया है, तो पहली स्टेटमेंट गलत, दूसरी सही, लेकिन लोकेट कहाँ करता है उड़ीसा के अंदर। ठीक है, उड़ीसा गवर्नमेंट ने रिस्ट्रिक्ट किया पब्लिक एंट्री अभी यहाँ पर। आंसर क्या हो जाएगा, A will be the correct answer. ठीक है, चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number eight. Question number eight को देख लेते हैं।
This is the temple. Question number eight बात करता है which the following is not the style of Indian temples. इसमें से कौन सा इंडियन टेम्पल का स्टाइल नहीं है? क्या नगरा कोई स्टाइल नहीं है? What about Vesara, Dravida and then Gadag? Options मैंने काफी इजी सेट करे हैं क्योंकि क्वेश्चन थोड़ा सा अलग था। लेट्स सी कितने लोग आपके यहाँ पर आंसर कर पाते हैं, कितने एस्पिरेंट्स यहाँ पे आंसर कर पाते हैं। It's all about the options, क्योंकि किसी भी मुश्किल क्वेश्चन को आसान बनाया जा सकता है अगर ऑप्शन सही तरीके से सेट किए जाएं और किसी भी इजी क्वेश्चन को डिफिकल्ट बनाया जा सकता है। यहां पर मैंने कोशिश करी है आपको क्वेश्चन तो मैंने थोड़ा सा टिपिकल दिया, लेकिन ऑप्शंस आपके काफी आसान सेट करें। चलिए देखिए, उड़ीसा का जो लिंगराज टेम्पल था ये न्यूज में था, साथ ही साथ यहाँ पे Kalinga style of temple architecture जो है उसके बारे में भी बताया गया था और यहाँ पे नगर स्टाइल के बारे में भी जिक्र किया गया था जो न्यूज़पेपर था आपका। इसी वजह से यहाँ पे अलग-अलग टाइप के इंडियन टेम्पल्स जो है, जो स्टाइल्स हैं उसके बारे में जिक्र किया है। नगर स्टाइल भी आपको मिल जाता है, ठीक है, द्रविड़ा स्टाइल भी मिल जाता है। बेसिकली नगर स्टाइल आपका नॉर्थ इंडिया में, द्रविड़ा स्टाइल आपका साउथ इंडिया में मिलता है और आपका वसारा स्टाइल और गडक स्टाइल जो है ये भी यहाँ पर पाया जाता है। ये सब चीजें मैं आपको वैसे इंडियन आर्ट एंड कल्चर की जो सीरीज है exam dot NETMOCK dot com के ऊपर, वहां पर ये सारी चीजें मैं आपको पिक्चर्स के थ्रू पढ़ा चुका हूं, जहां पे मैंने आपको इसमें पिक्चर्स भी शो करी थी, ठीक है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा? नन ऑफ the above. पूछा है कि कौन सा इसमें से इंडियन टेम्पल का स्टाइल नहीं है, ये चारों ही इंडियन टेम्पल के स्टाइल हैं, तो आंसर हो जाएगा आपका D, none of the above, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा इन स्टाइल्स के बारे में भी एग्जाम में आर्ट एंड कल्चर को लेकर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और मैंने आपको बताया कि जो चीजें चाहे वो हिस्ट्री की हो, इंडियन हिस्ट्री की, या फिर ज्योग्राफी की हो, या फिर इंडियन आर्ट एंड कल्चर की हो, जितनी भी चीजें न्यूज़पेपर में अपीयर होती हैं वो वैसे ही आपके स्टैटिक पोर्शन के लिए भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। सो do not think कि कोई भी चीज अगर स्टैटिक को लेकर current affairs में आ रही है तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, रादर वो उस स्टैटिक पोर्शन के लिए और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ को देखते हैं, फुकुशिमा पावर प्लांट कहां पर लोकेट करता है। दोबारा से ये न्यूज में था। बेसिकली जब हम लोग तैयारी किया करते थे दो हज़ार दस, ग्यारह, बारह की बात है, तब फुकुशिमा का जो इंसिडेंट था ये हुआ था। और यहां पर अभी ये दोबारा से न्यूज में बेसिकली 2011 के अंदर जब हम लोग तैयारी किया कर रहे थे, तब आज से 10 साल पहले जैसे 2021 में आप तैयारी कर रहे हैं, तो ये इंसिडेंट जो था फुकुशिमा के अंदर हुआ था। आई एम नॉट श्योर क्योंकि 10 साल पुरानी न्यूज है, आप में से कितने लोगों ने पढ़ा है, क्योंकि फुकुशिमा पावर प्लांट दोबारा से न्यूज में आया था 2011 में, तो ये काफी न्यूज में था, हमने काफी इसके बारे में पढ़ा, कैसे कैसे यहाँ पे ये इंसिडेंस हुआ जो अभी आपको बताने वाला हूँ। ये सब चीजें हमने बिल्कुल इसका इंस एंड आउट्स जो थे वो पढ़े थे current affairs के पर्सपेक्टिव से। बट आप में से कितने लोग इसको लेकर परिचित हैं, I have no idea, but let's see आप में से कितने लोग एटलीस्ट ये बता पाते हैं कि कहां पे एग्जिस्ट करता है, क्या ये चाइना में है, साउथ कोरिया में है, जापान में है या फिर नॉर्थ कोरिया के अंदर है, बताइए।
चलिए देखिए, फुकुशिमा न्यूक्लियर प्लांट की जो ट्रेजेडी हुई थी वो जापान के अंदर हुई थी और अभी जापान ने डिसाइड किया कि वो 1 million tons of treated water जो है फुकुशिमा न्यूक्लियर प्लांट का उसे ओशन के अंदर रिलीज करेगा। लेकिन चाइना ने कहा जापान को कि आप अपने इस डिसीजन को वापस लीजिए, क्योंकि जो यहाँ पे आप पानी को रिलीज करना चाहते हैं वो कहीं ना कहीं हमें हानि पहुंचा सकता है। ठीक है, फुकुशिमा दाइची न्यूक्लियर प्लांट जो है it is disabled nuclear power plant जो कि लोकेट करता है 3.5 स्क्वायर किलोमीटर साइट ओकुमा के अंदर, जो कि आपका फुकुशिमा प्रीफेक्चर जापान के अंदर है। प्लांट को बेसिकली एक मेजर डैमेज इसने सफर किया था from the magnitude of 9.0 earthquake आया एंड सुनामी I that hit the Japan on March 11 2011, और उसके बाद यहाँ पर फुकुशिमा की जो त्रासदी है वो यहाँ पर हमें देखने को मिली थी। ठीक है, तो आंसर आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, Japan is the correct answer. और चाइना ने अभी जापान को यहाँ पे वाटर को रिलीज करने के लिए मना किया है, तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में। चलते हैं हम आज के लास्ट क्वेश्चन के ऊपर, उसके बाद हम रिवीजन जो है अपनी करने वाले हैं। चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा है आईयूसीएन स्टेटस हिपोपोटामस या फिर वाटर हॉर्स को लेकर काफी न्यूज में था ये वाटर हॉर्स हिपोपोटामस। आपको इसके आईयूसीएन स्टेटस के बारे में बताना है, क्या ये लीस्ट कंसर्न है, एंडेंजर्ड है, क्रिटिकली एंडेंजर्ड है या फिर वल्नरेबल है। Recently, Delhi High Court directed the center to take a decision on framing the rules to confer protection for exotic animals. तो exotic animals को प्रोटेक्शन देने के लिए यहाँ पे दिल्ली हाई कोर्ट ने सेंटर को अभी डायरेक्ट किया है कि आपको एक्सोटिक एनिमल्स जो है उनको प्रोटेक्ट करना है as per the wild life protection act 1972। Court orders came in response to a petition जो कि फाइल करी गई थी एनिमल राइट्स ग्रुप के द्वारा कि आप एग्जॉटिक एनिमल्स को बचाएं, और उसी वजह से कोर्ट ने यहाँ पे इस चीज को संज्ञान में लिया और इसके ऊपर जो सेंटर है उसको यहाँ पर कहा कि एग्जॉटिक एनिमल्स को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के हिसाब से आप बचाना शुरू करें। ये जो याचिका दायर करी गई थी ये पेटा के द्वारा करी गई थी, people for the ethical treatment of animals के द्वारा, और यहाँ पर जो हिपोपोटामस है उसका भी जिक्र किया गया था, उसको भी रेस्क्यू करने के लिए कि वेरियस सर्कसेज जो हैं, खासतौर पे यहाँ पे एशिया सर्कस की बात करी गई थी यूपी के अंदर, उसमें इस हिपोपोटामस जो है उनको कैसे सेव किया गया है उसके बारे में भी न्यूज के अंदर मेंशन किया गया था। इसी वजह से इसका आईयूसीएन स्टेटस आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर, जल्दी से बताएं। चलिए, तो यहाँ पर जो आपका स्टेटस है वाटर हॉर्स या हिपोपोटामस का वो है वल्नरेबल, ध्यान रखिएगा। ठीक है, सो यहाँ पे वल्नरेबल कर लीजिएगा अगर आपकी जो हिंदी है इसका ट्रांसलेशन में थोड़ा सा इशू है तो। सो डी यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। ठीक है, वैसे भी अर्लियर लास्ट ईयर की बात करें जून 2020 के अंदर ministry of environment forest and climate change होते उन्होंने एक एडवाइजरी यहाँ पे बेसिकली निकाली थी और कहा गया था उसके अंदर की जो एग्जॉटिक एनिमल्स हैं उनकी लाइफ को हमें इंप्रूव करना है, ऐसा जो एडवाइजरी थी वो मिनिस्ट्री के द्वारा, मंत्रालय के द्वारा निकाली गई थी। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा आपका, D will be the correct answer.
Current affairs की सीरीज में ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अप्रैल पे पहुंच चुके हैं। जल्दी से आज के जो दस टॉपिक्स हैं वो देख लेते हैं जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो हमारा जो डिस्कशन होगा वो ग्लोबल क्लाइमेट 2020 रिपोर्ट के बारे में होगा, चैट के बारे में डिस्कशन करेंगे, मैप रिलेटेड एक क्वेश्चन है आईसीजे वियना कन्वेंशन के बारे में जानेंगे, वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2021 के बारे में डिस्कशन होगा, रिस्पॉन्ड प्रोग्राम के बारे में जानेंगे। देन इसके बाद डिस्कशन हमारा इम्प्रिंट प्रोग्राम को लेकर होगा। उसके बाद चेक रिपब्लिक का जो बॉर्डर है इसको लेकर मैप का एक क्वेश्चन है, and then startup India seed fund scheme S I S F S के बारे में डिस्कस करते हुए नासा का इंजेन्युइटी जो मिशन है इसके बारे में हमारा डिस्कशन होगा। तो यहाँ पर चलते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जो कि state of the global climate 2020 report को लेकर पूछा गया किसके द्वारा रिलीज करी गई है। ठीक है, रिसेंटली ये जो पर्टिकुलर ग्लोबल क्लाइमेट 2020 है इसको रिलीज किया गया है, क्या ये वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, आईएमडी के द्वारा, डब्ल्यूटीओ के द्वारा या फिर none of the above. Indian meteorological department के द्वारा लाया गया है, वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसे लेकर आया गया है, डब्ल्यूटीओ के द्वारा इसे लेकर आया गया है, या फिर नन ऑफ द अबव, जिसमें कोई भी बॉडी, कोई भी एजेंसी हो सकती है। It could be World Bank, it could be any आपकी प्राइवेट बॉडीज जो है वो भी हो सकती हैं, आईएमएफ भी हो सकता है। बताइए क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए, तो recently World Meteorological Organization release its annual, हर साल ये निकलती है, state of the global climate for 2020। पिछले साल भी हमने इसके बारे में डिस्कशन किया था, दोबारा से ये जो रिपोर्ट निकाली गई है न्यूज में थी तो उसे रिवाइज कराना काफी जरूरी होता है। हर साल कुछ नई नई चीजें इसके अंदर आती हैं। The report was release ahead of the leader summit on climate. अभी क्लाइमेट के ऊपर एक लीडर समिट होने वाली है जिसको कि यूएस अमेरिका जो है वो होस्ट करेगा, उससे पहले इस रिपोर्ट को निकाला गया है। और यहाँ पर बताया गया कि extreme weather combined with COVID nineteen was a double blow for millions of people in 2020। तो 2020 के अंदर जो लोगों को नुकसान हुआ एक्सट्रीम वेदर की वजह से तो हर साल होता ही था, लेकिन इस बार कोविड नाइनटीन की वजह से और एक्सट्रीम वेदर दोनों ने मिलकर लोगों को, millions of people they have been affected by it. ठीक है, however pandemic related economic slow down failed to put a brake on climate change drivers and accelerating impacts. लेकिन साथ ही साथ ये भी बताया गया कि जो पेंडेमिक की वजह से इकोनॉमिक स्लो डाउन हुआ, काफी इंडस्ट्रीज जो थी वो रुक गई, उन्होंने काम करना बंद कर दिया। आप जानते हैं कि पैन वर्ल्ड लेवल पे, ठीक है, तो पैन इंडिया तो था ही, ग्लोबल लेवल पे हमने देखा कि जो इकोनॉमिक एक्टिविटी थी वो बिल्कुल ही स्टैंड स्टिल पे आ चुकी थी। उसके बावजूद भी क्लाइमेट चेंज के अंदर जो इसके जो ड्राइवर्स हुआ करते थे उस पर कुछ ज्यादा हमें इंपैक्ट देखने को नहीं मिला। ठीक है, आंसर यहाँ पे क्या होगा, वर्ल्ड मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा इसे लेकर आया जाता है, एनुअल इस रिपोर्ट को लेकर आया जाता है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, और अभी लीडर समिट से पहले इसको लेकर आया गया। सेकंड क्वेश्चन को देख लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन से पहले कुछ अगर आप चाहें तो मैं इंपॉर्टेंट चीजें आपको इसके बारे में और भी बता देता हूं।
हो सकता है यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाए। आ, तो वैसे तो NetMock डॉट कॉम पे I am pretty sure daily basis पे आप MCQs को सॉल्व कर रहे होंगे, वहाँ पर भी एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, जितने भी हम ये MCQs करते हैं इसके कंसर्निंग एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन वहाँ पर दी होती है। It's an inter governmental organisation, तो आपका वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन एक इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जिसके अंदर one nine two, one ninety two member states हैं और टेरिटरीज इसमें इंक्लूड करती है। इंडिया भी इसका एक मेंबर है, ये ध्यान रखिएगा। एंड इंटरनेशनल मेटीरियोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है इट ओरिजिनेटेड कब? 1873 वियना इंटरनेशनल मेटीरियोलॉजिकल कांग्रेस के दौरान, ठीक है। तो 1873 के अंदर वियना इंटरनेशनल मेटीरियोलॉजिकल कांग्रेस हुई, वहाँ पर आईएमओ को ओरिजिनेट, वहाँ से इसका ओरिजिनेशन जो है वो होता है। सेकंड क्वेश्चन को देख लेते हैं जो कि चैड के बॉर्डर को लेकर है। पूछा गया चैड का जो बॉर्डर है वो किस किस को टच करता है, ठीक है। तो बेसिकली अभी चैड जो था ये न्यूज में था। चैड के जो प्रेसिडेंट है Idriss Deby, he has been killed on the front line against the rebels in the north. तो चैड के जो प्रेसिडेंट है इड्रिस डेबी, उनको मार दिया गया है। He was battling rebels belonging to the group F A C T, FACT, FACT group जो था जिसका नाम है front for change and concord in Chad, ठीक है। यहाँ पर इस ग्रुप से फाइट करते हुए जो रेबल्स थे उन्होंने चैड के प्रेसिडेंट इड्रिस डेबी को मार दिया। यहाँ पर जो क्वेश्चन है चैड को लेकर पूछा जाएगा वो इसकी लोकेशन को लेकर होगा। पूछा गया कि किस किस का बॉर्डर इसे टच करता है, इजिप्ट का करता है, अल्जीरिया, माली या फिर साउथ अफ्रीका। सोचिए क्या आंसर, फिर करते हैं इसको लेकर एक डिस्कशन, सोचिए। चलिए, तो यहाँ पर अगर मैं आपको चैड की एक बार लोकेशन दिखा देता हूँ मैं आपके ऊपर, उससे आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। एक बार इसे थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ। चैड का जो बॉर्डर है सूडान से, लीबिया से, and then Niger and Nigeria से, साथ ही साथ सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक से तो टच कर रहा है। और अगर आप बाकी कंट्रीज देखेंगे अल्जीरिया से, माली से, इजिप्ट से टच नहीं कर रहा है, साउथ अफ्रीका तो वैसे भी नीचे है तो उससे तो वैसे भी टच नहीं कर रहा है। तो अगर हम क्वेश्चन पे आते हैं तो वैसे चाहे इजिप्ट हो, अल्जीरिया हो, माली हो या फिर साउथ अफ्रीका हो, किसी से भी इसका बॉर्डर टच नहीं कर रहा है। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? D will be the correct answer, इसमें से कोई भी नहीं है। Now the news you know कि क्या चीज की वजह से चैट न्यूज में था और उसी चीज की वजह से क्वेश्चन जो है चैट को लेकर पूछा जा सकता है, ठीक है। लोकेशन मैंने आपको दिखा दी कौन कौन सी कंट्री के जो बॉर्डर्स है वो टच करते हैं और कौन कौन सी कंट्री के बॉर्डर टच नहीं करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number 3, ICJ को लेकर है। आईसीजे एक प्रिंसिपल जुडिशियल ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशन की। इसका हेडक्वार्टर पूछा गया है कि कहां पर लोकेट करता है। सिंपली आपको बताना है आईसीजे का हेडक्वार्टर कहां पर लोकेट करता है। ICJ it's a principal judicial organisation UN की, जिसे कि 1945 में, 1945 में इसे एस्टैब्लिश किया गया था by a UN charter and it began working in 1946। Next year ही इसने काम करना शुरू कर दिया था as the successor of permanent court of international justice. तो इससे पहले क्या हुआ करती थी, permanent court of international justice PCIJ हुआ करती थी, उसको यहाँ पर उसके सक्सेसर के तौर पर इसको लेकर आया गया था। लीगल डिस्प्यूट जो है वो मेंबर कंट्रीज के बीच में सेटल करना, ये प्राइमरी काम जो है वो आईसीजे को दिया गया है। एंड इंडियन जज, नाम बताइए उनका क्या है, उनको आईसीजे के मेंबर के तौर पर रखा गया है अप्रैल ट्वेंटी से, ठीक है। तो 2012 अप्रैल से जो जज दलवीर भंडारी है, he has been a member of ICJ, ध्यान रखेगा। It is seated in the Peace Palace of Hague, Netherland के अंदर ये लोकेट करता है। सो आंसर क्या हो जाएगा, इसकी सीट कहां पर है, हेग नेदरलैंड के अंदर है। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री हमने कर लिया है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर बात करता है वियना कन्वेंशन। वियना कन्वेंशन को लेकर दो स्टेटमेंट्स दिए, आपसे पूछा कि बताएं कौन सी स्टेटमेंट आपकी ठीक है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है the Vienna Convention on consular relation is an international treaty. जो वियना कन्वेंशन है काउंसलर रिलेशन को लेकर ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, हो सकता है। सेकंड स्टेटमेंट कहती है article 36 of the Vienna Convention states that foreign nationals who are arrested or detained in the host country must be given notice without delay of their right to have their embassy or consulate notified of that arrest. तो अगर किसी भी फॉरेनर को अरेस्ट किया जाता है तो उनके जो एम्बेसी होती है वहां पर इसकी इंफॉर्मेशन देनी होती है, उस व्यक्ति को भी उसका बेस जो है वो बताना होता है। ये भी स्टेटमेंट आपकी ठीक हो सकती है। सोचिए, रिसेंटली पाकिस्तान ने इंडिया को अर्ज किया, रिक्वेस्ट किया to appoint a lawyer to represent death row convict of mister Kulbhushan Yadav. ठीक है, यहां पर बेसिकली जो इंटरनेशनल वर्डिक्ट आपकी थी उसके कंसर्निंग बात करी जा रही थी। पहले तो काउंसलर एक्सेस जो था वो भी मिस्टर कुलभूषण यादव को नहीं दिया गया था, लेकिन इंडिया ने दबाव बनाना शुरू किया और उसके बाद पाकिस्तान जो था वो लाइन पे आ गया और यहाँ पे काउंसलर एक्सेस जो था वो प्रोवाइड किया गया। इसमें बेसिकली जो इंडिया था वो आईसीजे इंडिया ने अप्रोच किया था और वहां पर कहा था कि देखिए पाकिस्तान जो है वो काउंसलर एक्सेस जो कि as per the rule provide करना चाहिए मिस्टर कुलभूषण यादव को, वो यहां पर नहीं किया जा रहा है, तो आप इसके अंदर इंटरवीन करें। तो इंटरवेंशन के बाद अब इंडिया को काउंसलर एक्सेस भी दिया गया था और उसी को लेकर वियना कन्वेंशन के बारे में यहां पर क्वेश्चन पूछा गया है। तो दोनों स्टेटमेंट्स में से पहली स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट है। वियना कन्वेंशन जो है ऑन काउंसलर रिलेशन ये एक इंटरनेशनल ट्रीटी है, तो पहली स्टेटमेंट आपकी ठीक हो जाती है। और आर्टिकल 36 इसके अंदर कहता है कि जब भी किसी फॉरेन नेशनल को अरेस्ट किया जाता है या डिटेन किया जाता है इन द होस्ट कंट्री, यहाँ पे बेसिकली जो उसकी एम्बेसी होती है जिस कंट्री से वो व्यक्ति आता है वहां पर नोटिफाई करना जरूरी होता है उस अरेस्ट का। तो दोनों स्टेटमेंट ठीक होने की वजह से आंसर आपका क्या हो जाएगा, C will be the correct answer. चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ के बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ को डिस्कस कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बात करता है यहां पर consider the following statement about World Press Freedom Index 2021। World Press Freedom Index 2021 के बारे में पूछा कि बताएं करेक्ट स्टेटमेंट आपकी कौन सी है, कौन सा कथन आपका सही है। पहली स्टेटमेंट कहती है इंडिया का जो रैंक है वो वन फोर्टी सेकंड आया है आउट ऑफ 180 नेशंस। हो सकता है। It is release by Reporters Without Borders. ये जो रिपोर्ट है, ये जो इंडेक्स है, किसके द्वारा लेके आया जाता है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा। बताइए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं इसको। चलिए इंडिया की बात करें तो जब भी हम यहाँ पे इस तरीके से इंडेक्स होता है उसमें अपना कंपैरिजन आसपास के पड़ोसी देशों के साथ करते हैं, और पड़ोसी देशों की बात करें अगर तो इसमें भूटान जो है भूटान ने काफी अच्छा परफॉर्म किया है, सिक्सटी फिफ्थ रैंक आया है। नेपाल का रैंक भी कुछ खास नहीं है, एवरेज है 106। श्रीलंका जो है वो भी 127 पे है, पाकिस्तान 145th rank पे है। तो हमारा जो रैंक है पाकिस्तान से बेहतर है, लेकिन आसपास के बाकी जो हमारे पड़ोसी देश हैं उनके कंपैरिजन में हमने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। पहली स्टेटमेंट हमारी बिल्कुल ठीक है, 142 रैंक हमारा आया है और साथ ही साथ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के द्वारा इस इंडेक्स को लेकर आया जाता है। आंसर क्या हो जाएगा आपका? C will be the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ के बाद चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर, और क्वेश्चन नंबर सिक्स पे जाने से पहले जो लोग नेक्स्ट ईयर के लिए 2022 के लिए तैयारी कर रहे हैं उनके लिए जो क्रैश कोर्सेज हैं वो crack UPSC exam in 100 days या फिर crack UPSC exam in 200 days की सीरीज के अंदर एनरोल करा सकते हैं। These are the crash courses जो 2022 में आपकी हेल्प करने वाले हैं। अगर आपको बेसिक आइडिया है UPSC के बारे में then you can go for the crash courses. अगर आपके पास बिल्कुल भी जानकारी नहीं है, NCERTs वगैरह भी आप कवर करना चाहते हैं वो भी आपने कवर नहीं करी है, then you can go for the full fledged course जो कि मिशन UPSC 2022 है। exam dot NETMOCK dot com पर जाकर आप इन कोर्सेज के अंदर एनरोल करा सकते हैं। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है बात करता है रिस्पॉन्ड प्रोग्राम के बारे में, देख लेते हैं इसको। तो यहाँ पे पूछा गया रिस्पॉन्ड प्रोग्राम किसके द्वारा अनाउंस किया गया। नाउ क्या है ये प्रोग्राम ये तो हम जानेंगे, बट पहले किसके द्वारा इसको लेकर आया गया है, डीआरडीओ, इसरो, आईएमडी या फिर नीति आयोग, बताइए। चलिए तो रिसेंटली जो है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने अनाउंस किया that it will support eight joint research projects mooted by the space technology cell STC of IIT Delhi. IIT Delhi का जो एसटीसी था, स्पेस टेक्नोलॉजी सेल है, वहां पर सपोर्ट जो है एट जॉइंट रिसर्च प्रोजेक्ट को वो देगा इसरो। ठीक है, ISRO has extended support to projects under respond programme. Respond programme के अंदर इस तरीके के जो स्पेस रिलेटेड प्रोजेक्ट्स होते हैं वहां पर इसरो हेल्प करता है, सहायता करता है। इसरो ने अपना रिस्पॉन्ड, रिस्पॉन्ड का मतलब क्या है, research sponsored, R E research spond मतलब स्पॉन्सर्ड। इसमें इसरो ने रिस्पॉन्ड प्रोग्राम जो था रिसर्च को स्पॉन्सर करने के लिए लेकर आया था ये 1970 के अंदर, विद द ऑब्जेक्टिव कि एकेडमिया जो है उसका स्पेस एरिया के अंदर ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेशन होना चाहिए, और वो पार्टिसिपेशन तभी होगा जब स्पेस के कंसर्निंग जो भी इनिशिएटिव्स इंस्टीट्यूशंस के अंदर, हमारी यूनिवर्सिटीज के अंदर जो हमारे इंस्टीट्यूशंस हैं, आईटीज हैं या फिर आईसीज हैं, वहां पर लिए जाते हैं, उनको सपोर्ट किया जाए। ठीक है, तो नॉलेज का सपोर्ट हो या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर को यूज करने का सपोर्ट हो या फिर फाइनेंशियल सपोर्ट हो, जब ये चीजें करी जाएंगी तभी यहां पर कुछ फायदा होगा, कुछ ना कुछ एनकरेजमेंट जो है वो इंस्टीट्यूशंस को मिलेगा। यहां पर आंसर हमारा क्या आएगा, B will be the correct answer, क्योंकि रिस्पॉन्ड प्रोग्राम जो है इसे अनाउंस किया गया था इसरो के द्वारा। चलिए अभी एक और प्रोग्राम जो है उसके बारे में जान लेते हैं। रिस्पॉन्ड प्रोग्राम से आगे बढ़ते हुए वो प्रोग्राम हमारा है इम्प्रिंट प्रोग्राम। चलिए इम्प्रिंट प्रोग्राम में क्या है वो जानते हैं। बेसिकली आपको बताना है इम्प्रिंट प्रोग्राम के बारे में कौन सी स्टेटमेंट आपकी ठीक है।
इम्प्रिंट को लेकर आपको बताना है करेक्ट क्या है। पहली स्टेटमेंट कहती है scheme was released in 2015 by the ministry of HRD. HRD ministry के द्वारा इसको लेकर आया गया था 2015 के अंदर। Imprint provides overarching vision that guides research into areas that are predominantly socially relevant. हो सकता है कि सोशली रेलेवेंट एरियाज के अंदर इसमें काम किया जाता है, रिसर्च जो है वो करी जाती है। It is first of its kind pan IT only initiative to address the major science and engineering challenges. तो इसके अंदर पैन आईआईटी बेसिकली आईटीज जो है वही इन्वॉल्व हैं और इस तरीके के जो major science and engineering challenge जो है उनको एड्रेस इसके अंदर किया जा रहा है। बताइए क्या आंसर होगा, फिर करते हैं डिस्कशन। चलिए तो यहाँ पर इम्प्रिंट के बारे में बात करें तो यस 2015 के अंदर एमएचआरडी जिसे अब मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के नाम से जाना जाता है वो इम्प्रिंट प्रोग्राम को लेकर आई थी, जिसके अंदर जो major science and engineering challenges जो होते हैं और खासतौर पे ऐसे चैलेंजेस जो कि सोशली रेलेवेंट होते हैं। देखिए अगर आप अभी देखें भी सही तो हैकाथॉन भी जब सरकार के द्वारा कराई जाती है उसके अंदर ऐसे एरियाज को कवर किया जाता है, ऐसे एरियाज को टारगेट किया जाता है जो कि कहीं ना कहीं सोसाइटी की जो प्रॉब्लम्स होती हैं उसको सोल्व करते हैं, जहां पे साइंटिफिक नॉलेज को अप्लाई किया जाता है। तो साइंटिफिक नॉलेज को अप्लाई करते हुए कैसे सोसाइटी की प्रॉब्लम्स को दूर करना है वो हम करते हैं हैकाथॉन के द्वारा। इम्प्रिंट में भी कुछ ऐसा ही है, यहाँ पर साइंस एंड इंजीनियरिंग चैलेंजेस को दूर किया जा रहा है जो कि सोशली रेलेवेंट है, लेकिन इसके अंदर आईटीज ओनली नहीं है, ओनली की वजह से स्टेटमेंट गलत हो जाती है। आईटीज के साथ साथ आईआईएससीज भी इसमें शामिल है। लेकिन सेकंड स्टेटमेंट आपकी ठीक है, सोशली रेलेवेंट एरियाज को टारगेट किया जा रहा है, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, B will be the correct answer, क्योंकि पहली दो स्टेटमेंट आपकी ठीक है, थर्ड स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन से आगे बढ़ते हुए हम चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट के ऊपर और देख लेते हैं यहाँ पर क्या चीजें हमने देखनी है इम्प्रिंट से आगे बढ़ते हुए। इम्प्रिंट की फुल फॉर्म ऐसे एक बार देख लीजिएगा, दिखा देता हूं यहाँ पर आपको मैं एक बार। So this is impacting research innovation and technology. Question number eight जो है मैप रिलेटेड है, चेक रिपब्लिक के बारे में पूछा है कि बताएं बॉर्डर ऑफ चेक रिपब्लिक किसको टच करता है, आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट आपकी कौन सी है। पोलैंड को, जर्मनी को, स्लोवेकिया को, ऑस्ट्रेलिया को, जल्दी से बताइए। चेक रिपब्लिक अभी न्यूज में था, a day after check Republic expelled 18 Russian diplomats. Russia जो था उसने रिटेलिएट किया by announcing it would send back 20 check diplomats. तो क्या हुआ, चेक रिपब्लिक ने 18 डिप्लोमेट्स जो थे, जो वहां के फॉरेन सर्विसेज के ऑफिसर्स होंगे, रशिया के डिप्लोमेट्स को यहां पर एक्सपेल कर दिया, वापस रशिया भेज दिया। और रशिया ने कहा कि आपने हमारे 18 लोगों को वापस भेजा है तो इन रिटेलिएशन हम आपके 20 डिप्लोमेट्स को वापस भेजेंगे। ठीक है, इससे क्या होगा, बेसिकली दोनों देशों के बीच में रिलेशन जो है वो फर्दर स्ट्रेन्ड हो जाएंगे। यहां पर बातचीत करके इस चीज को सुलझा लेना ज्यादा बेहतर होता। चलिए तो यहाँ पे चेक रिपब्लिक का बॉर्डर किस किस को टच करता है, देखिए पोलैंड को करता है, मैं आपके ऊपर दिखाऊंगा अभी आपको पोलैंड को, जर्मनी को, स्लोवेकिया को देख लेते हैं। तो यस, यहाँ पे पोलैंड को टच कर रहा है चेक रिपब्लिक। प्राग आपने सुना होगा और इसकी कैपिटल है, जर्मनी के बारे में सुना है, इससे बॉर्डर टच हो रहा है, स्लोवेकिया का बॉर्डर टच हो रहा है, हंगरी का बॉर्डर टच नहीं हो रहा है, ऑस्ट्रिया का बॉर्डर टच हो रहा है। नाउ यहाँ पे आते हैं अपने क्वेश्चन के ऊपर वापस, और क्वेश्चन के ऊपर देखेंगे पोलैंड भी है, जर्मनी भी है और स्लोवेकिया भी है, लेकिन ऑस्ट्रिया नहीं है, ऑस्ट्रेलिया है। नाउ यहाँ पर ये जो चौथा ऑप्शन दिया गया था मिसरीडिंग की वजह से दिया गया था कि बहुत बार क्या होता है, हम तीन या चार ऑप्शंस पढ़ते हैं, पहले तीन ऑप्शन हमें पता है कि करेक्ट है, तो हमें ये भी पता होता है कि ऑस्ट्रिया का बॉर्डर भी जो है वो चेक रिपब्लिक को टच करता है, तो ऑस्ट्रेलिया को ऑस्ट्रिया पढ़ा जा सकता है। देखिए इट्स नॉट इम्पॉसिबल, क्योंकि एग्जाम में स्ट्रेस वैसे भी ज्यादा होता है, और इवन दो हमने ये भी कई बार देखा है कि करेक्ट को इनकरेक्ट पढ़ना, इनकरेक्ट को करेक्ट पढ़ना, इस तरह की गलती हमसे काफी बार हो जाती है। तो यहाँ पे मिसरीडिंग जो था, अगर उसकी वजह से क्वेश्चन गलत हुआ है तो वो नहीं होना चाहिए, अदरवाइज हमारा जो आंसर है वो यहाँ पे ए होगा। ऑस्ट्रेलिया जो था वो एक फिलर के तौर पे दिया गया था, ऑस्ट्रेलिया तो काफी दूर है, उससे बॉर्डर इस कंट्री का टच नहीं होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, which is question number ninth. Question number ninth को देख लेते हैं। पूछा गया startup India seed fund scheme जो है किसके द्वारा लॉन्च करी गई है, जल्दी से बताइए। स्टार्टअप इंडिया फंड स्कीम जो है इसमें बेसिकली जो इंक्यूबेटर्स होते हैं उनको कितना पैसा देना है, उनकी फंडिंग की बात करी गई है, नए नए स्टार्टअप्स जो आते हैं उनको फंड करने की बात करी गई, खासतौर पे ऐसे स्टार्टअप्स जिनका प्लान रेडी है और साथ ही साथ जिन्होंने कुछ हद तक सरफेस लेवल पे, ग्राउंड लेवल पे रहते हुए स्टार्टअप्स को शुरू तो किया और कुछ हद तक प्रॉफिट भी अर्न किया, अपने आप को प्रूव किया, फर्दर अगर उनको फाइनेंस किया जाता है तो डेफिनेटली वो फर्दर ग्रो कर सकते हैं। ऐसे स्टार्टअप्स के लिए एक यहाँ पर कमेटी भी बनाई गई है। तो ये जो कमेटी है ये डिसाइड करेगी कि कौन से स्टार्टअप्स और कौन से इंक्यूबेटर्स ऐसे हैं जिनको कि फाइनेंस करना अभी एस I S F S के अंदर सही रहेगा। ये जो है commerce and industry minister Piyush Goyal जो है उन्होंने एस I S F S को लॉन्च किया है। तो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के द्वारा इसे अभी रिसेंटली लेके आया गया है हमारे स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए, उसके अंदर ग्रोथ देखने के लिए। आज के नाइन्थ क्वेश्चन से आगे बढ़ते हुए लास्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। लास्ट क्वेश्चन हमारा जो है बात करता है question number tenth, NASA Ingenuity mission के बारे में। इसका फर्स्ट हेलीकॉप्टर अभी कहां पे उड़ा है ये आपको बताना है। तो क्या ये अर्थ के ऊपर नासा का इंजेन्युइटी मिशन का जो पहला हेलीकॉप्टर है उसने उड़ान भरी है मार्स के ऊपर, या फिर वो एस्ट्रॉइड बेनू के ऊपर भेजा गया वहां पर उसने उड़ान भरी, या फिर मून के ऊपर, बताइए। चलिए, नासा ने अनाउंस किया था इंजेन्युइटी और इसने अपनी पहली फ्लाइट जो थी वो कहां पर उड़ी थी, इसकी जो पहली फ्लाइट थी कहां पर वो, अ, बेसिकली फ्लाई करी थी, दैट वाज ऑन मार्स। अभी रिसेंटली न्यूज में था first flight of a powered aircraft on another planet जो है वो करी गई है और ये करी गई है मार्स के ऊपर, मंगल ग्रह के ऊपर। सो बी हमारे यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, कुछ इस तरीके से आप इमेजिन कर सकते हैं।
Current affairs की सीरीज में ट्वेंटी थर्ड ऑफ अप्रैल पे हम पहुंच चुके हैं। यहाँ पर जो 10 एरियाज को हम कवर करने वाले हैं उसको देख लेते हैं। तो यहाँ पर जो डिस्कशन हमारा होने वाला है वो वेरियस 10 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि अभी Current Affairs में न्यूज में थे उनको लेकर होने वाला है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर एड हॉक जजेस के बारे में जानेंगे। आज मेंस का क्वेश्चन भी आपका यहीं से बनेगा। इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन प्रोग्राम को लेकर एक क्वेश्चन है, कोल गैसिफिकेशन, सिविल सर्विसेज डे को डिस्कस करेंगे, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज, देन आपका बाओ कॉन्फ्रेंस के बारे में जानेंगे, वैक्सीन के बारे में डिस्कशन होगा हमारा, देन हमारा डिस्कशन होगा इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट के बारे में, यूएससीआईआर के बारे में डिस्कस करते हुए हम कॉडेक्स कमेटी पे जाएँगे और यहाँ पर हमारा डिस्कशन जो है वो हम इसके बाद रिवीजन जो है वो करने वाले हैं। चलिए, consider the following statements about ad hoc जजेस। एड हॉक जजेस अभी न्यूज में थे, देख लेते हैं। इनको लेकर पूछा गया है कि करेक्ट स्टेटमेंट आपकी कौन सी है, कौन सा कथन आपका यहाँ पर सही है। पहली स्टेटमेंट जो है उसको देखने से पहले हमें यहाँ पर टॉपिक को अंडरलाइन करना है। जो चीज हमसे पूछी जा रही है उसे अंडरलाइन करना काफी जरूरी है और क्या चीज की रिक्वायरमेंट है क्वेश्चन के अंदर, सही पूछा है या गलत पूछा है वो भी आप सर्कल में जरूर डालिएगा। चलिए, पहली स्टेटमेंट कहती है they are appointed under article 224 A. Article 224 A के अंतर्गत इनको अपॉइंट किया जाता है। The ad hoc जजेस may help in reducing the pendency of cases. Pendency को कम करने में एड हॉक जजेस जो है इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। जल्दी से बताएँ क्या आंसर होगा, फिर डिस्कशन करते हैं इसके ऊपर। चलिए देखिए, तो कल ही सुप्रीम कोर्ट ने क्लियर किया और बेसिकली एड हॉक जजेस को अपॉइंट करने में एक परेशानी आ रही थी, वो परेशानी को दूर करते हुए जो अपॉइंटमेंट है रिटायर्ड जजेस की एज एड हॉक जजेस इन हाई कोर्ट्स, उनको यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने क्लियरेंस दे दी है। अब आर्टिकल 224 ए के अंतर्गत जो कि कॉन्स्टिट्यूशन का है वो यूज किया जा सकेगा, एड हॉक जजेस रिटायर्ड जजेस को अपॉइंट किया जा सकेगा, ताकि जो बैकलॉग केसेस का बढ़ता जा रहा है, जो हमारी कोर्ट्स के अंदर पेंडेंसी बढ़ती जा रही है, आप जानते हैं कि लाखों केसेस हमारे कोर्ट के अंदर पेंडिंग है, उनको अभी जो डिस्पोजल है उनका वो किया जा सकेगा। आर्टिकल 224 ए जो है इट इज यूज्ड रेयरली, ऐसा नहीं है कि कभी भी इसको इस्तेमाल कर दिया जाता है। Rarest of the rare cases के अंदर जब इस तरीके से पेंडेंसी बढ़ती है या फिर कोई और ऐसा रीजन होता है जहां पे हमें रिटायर्ड जजेस की हेल्प की जरूरत पड़ती है, वो हम लेकर आते हैं। Constitution deals with appointment of ad hoc जजेस इन हाई कोर्ट, ये ध्यान रखिएगा। It says the chief justice of a high court for any state may at any time with the previous consent of the president. तो इसमें प्रेसिडेंट की कंसेंट जो है वो बिल्कुल प्रायोरिटी है यहाँ पर। तो प्रेसिडेंट की कंसेंट अगर होती है तो chief justice of high court जो है वो किसी भी वक्त रिक्वेस्ट कर सकते हैं any person who has held the office of a जज, जो पहले जज रह चुके हैं कोर्ट के अंदर, उनको यहाँ पर, और कोर्ट कौन सी, किसी भी हाई कोर्ट के अंदर अगर कोई जज रह चुके हैं उनको यहाँ पर कहा जाता है, ये ऑफर किया जाता है दैट आप एड हॉक जज का जो पोस्ट है वो ले सकते हैं और जो ये हमारी पेंडेंसी बढ़ती जा रही है उसको कम करने में हमारी सहायता कर सकते हैं। तो यहाँ पर they are appointed under article 224 A, बिल्कुल ये स्टेटमेंट हमारी ठीक हो जाती है। First statement is correct. Second की बात करें, एड हॉक जजेस में help in reducing the pendency, तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी ठीक हो जाती है। आंसर क्या हो जाएगा, C will be the correct answer. Ad hoc जजेस से आगे बढ़ते हुए चलते हैं सेकंड स्टेटमेंट के ऊपर, सेकंड क्वेश्चन के ऊपर। यहाँ पर देख लेते हैं किस चीज के बारे में बात करी जा रही है। सेकंड क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। अभी रिसेंटली एक कंट्री ने अनाउंस किया है कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन प्रोग्राम जो है वहाँ से ये विड्रॉ करेंगे, तो आपको उस कंट्री का नाम बताना है। तो कौन सी कंट्री ने अभी अनाउंस किया है कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन प्रोग्राम जो है, जो शुरू किया गया था, उसमें से वो विड्रॉ करने वाले हैं। क्या रशिया विड्रॉ कर रहा है, यूएस विड्रॉ कर रहा है, फ्रांस कर रहा है या फिर इसराइल कर रहा है? जल्दी से बताएँ।
चलिए, तो ये जो प्रोग्राम है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का, इट वाज लॉन्च्ड इन 1998, जिसमें कि Russia, United State, Canada, Japan, European Space Agency शामिल थे और आपका इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन जो था ये कोलैबोरेशन के साथ लॉन्च किया गया था। रशिया स्पेस एजेंसी ने कहा है बेसिकली कि वो अपने ऑर्बिटल स्टेशन को 2025 तक लॉन्च करने वाले हैं और इसी वजह से वो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन प्रोग्राम जो है इसमें से विड्रॉ करना चाहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? A will be the correct answer. आपका जो इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन है ये बेसिकली एक कोलैबोरेशन का काफी अच्छा एग्जाम्पल है, क्योंकि रशिया ने इसमें वेस्टर्न कंट्रीज के साथ कोलैबोरेट किया है स्पेस सेक्टर के अंदर। और अभी जब ये विड्रॉ हो जाएँगे तो ये जो एग्जाम्पल है अपने आप खत्म हो जाएगा, because this is one of those areas, क्योंकि वैसे आप देखेंगे रशिया की वेस्टर्न कंट्रीज के साथ ज्यादा बनती नहीं है, खासतौर पे यूएस के साथ कॉन्फ्लिक्ट हमेशा रहता है, लेकिन this was one of the areas space sector के अंदर जहाँ पर दोनों कंट्रीज ने काफी अच्छे से कोलैबोरेट भी किया था और पिछले काफी सालों से करते भी आ रहे थे। तो आंसर आपका हो जाएगा ए। अब रशिया जो है अपना इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन को यहाँ पे छोड़कर जो अपना खुद का ऑर्बिटल स्टेशन है उसे 2025 तक यहां पर लाने की सोच रहा है। तो ध्यान रखिएगा इसके बारे में। सेकंड क्वेश्चन का आंसर हमारा ए हो जाएगा। चलते हैं थर्ड क्वेश्चन के ऊपर। थर्ड क्वेश्चन बात करता है वेरियस स्टेटमेंट्स को देकर पूछा है कि बताएँ कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है, कौन सा कथन आपका सही है। Coal gasification is the process of converting coal into synthesis gas. तो यहाँ पे कोल गैसिफिकेशन एक ऐसा प्रोसेस होता है जिसमें कि कोल को सिंथेसिस गैस के अंदर कन्वर्ट किया जाता है, हो सकता है। Syngas can be used in a variety of applications such as production of electricity, making chemical products such as fertilizer. तो सिनगैस क्या होती है? It can be used in a variety of application. अलग-अलग एरियाज में सिनगैस को इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करना है, केमिकल प्रोडक्ट्स को प्रोड्यूस करना है या फर्टिलाइजर को प्रोड्यूस करना है। यहां पर क्या सिनगैस का इस्तेमाल किया जा सकता है? क्या ये सही एप्लीकेशन है इसकी? बताइए, फिर डिस्कस करते हैं। चलिए देखिए, कैबिनेट ने अप्रूव किया है अभी exclusive subsidy policy for urea produce through coal gasification. ठीक है, तो यहाँ पे कोल गैसिफिकेशन जो कि आपका तलचर फर्टिलाइजर लिमिटेड के द्वारा लेकर आया गया है, उसके ऊपर सब्सिडी का, सब्सिडी पॉलिसी का अप्रूवल जो है वो कैबिनेट के द्वारा दिया गया है। यूरिया जो है आप जानते हैं कि वाइडली यूज किया जाता है इंडिया के अंदर फर्टिलाइजर के तौर पे, और कोल गैसिफिकेशन इसी को लेकर न्यूज में था। कोल गैसिफिकेशन जो है एक प्रोसेस है जिसके थ्रू कोल को सिंथेसिस गैस, जिसको कि सिन गैस भी कहा जाता है, सो सिंथेसिस गैस को आप शॉर्ट में सिन गैस भी कहते हैं, इसके अंदर कन्वर्ट किया जाता है। तो आपकी जो पहली स्टेटमेंट है वो बिल्कुल ठीक हो जाती है। बात करी जाए इसके अंदर एप्लीकेशन की, तो यहाँ पे जो सिन गैस के एप्लीकेशन दिए कि वो इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए, तो बिल्कुल ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी से लेके फर्टिलाइजर तक, केमिकल प्रोडक्ट्स तक भी इस सिन गैस से क्रिएट किए जा सकते हैं, प्रोड्यूस किए जा सकते हैं। तो दोनों स्टेटमेंट्स आपकी ठीक हो जाती है। आंसर क्या हो जाएगा? C will be the correct answer. जो आपकी सिन गैस है, जिसे सिंथेसिस गैस कहते हैं, ये बेसिकली हाइड्रोजन का, सो एच टू हाइड्रोजन और साथ ही साथ कार्बन मोनोऑक्साइड सीओ और कार्बन डाइऑक्साइड सीओ टू, इसका मिक्सचर होती है। ठीक है, और इस मिक्सचर से आप फर्टिलाइजर भी बना सकते हैं, केमिकल प्रोडक्ट्स भी बना सकते हैं और इलेक्ट्रिसिटी को भी जनरेट कर सकते हैं। तो C will be the correct answer question number 3 का। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 4 के ऊपर।
सिनगैस से आगे बढ़ते हुए नेक्स्ट देख लेते हैं। वैसे काफी इजी क्वेश्चन है, लेकिन मैं यहाँ पर कुछ और चीज आपसे पूछना चाहता हूँ। When do we celebrate civil service day? Now it's a very basic thing, हो सकता है prelims में ना सही इंटरव्यू में ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए और वहाँ पर अगर नहीं पता होगा तो वो कहीं ना कहीं नेगेटिव डायरेक्शन में जा सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर जल्दी से बताएँ कब हम सिविल सर्विसेज डे को सेलिब्रेट करते हैं। अभी कुछ दिन पहले ही इसे सेलिब्रेट किया गया है। It is celebrated as an occasion for the civil servants, ताकि वो अपने आप को रीडेडिकेट कर सके किस चीज के लिए, या हमारी कंट्री जो है देश के लोगों के लिए, देश के लिए उनका जो कमिटमेंट है वो इसको रिन्यू कर पाए और अपने वर्क के अंदर और भी एक्सीलेंस को ला पाए। इस वजह से बेसिकली कमेमोरेट करने के लिए, याद दिलाने के लिए सिविल सर्विसेज डे जो है ये ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ अप्रैल को सेलिब्रेट किया जाता है। ए हमारे यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर prelims में आपसे एक क्वेश्चन पूछने वाला हूँ कि इसकी महत्वता क्या है, इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, तो उसके लिए वेट करिएगा। prelims का आज का जो क्वेश्चन है वो आपका यहीं से बनने वाला है। इस डेट को चूज किया गया था टू कमेमोरेट द डे जब पहली बार हमारे जो होम मिनिस्टर थे, पहले होम मिनिस्टर कौन थे हमारे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। अभी हमने कल भी इनके ऊपर एक क्वेश्चन जो था वो डिस्कस किया था। और यहाँ पर सरदार वल्लभ भाई पटेल जो थे उन्होंने जो पहले 1947 के अंदर इंडिपेंडेंस इंडिया के जो पहले प्रोफेशनल्स थे उनको यहाँ पर एक आप कह सकते हैं कि लेक्चर दिया था, एक ब्रीफिंग दी थी और वो दी गई थी मेटकाफ हाउस दिल्ली के अंदर। ठीक है, और जो सिविल सर्विसेज है, सिविल सर्वेंट्स हैं, उनको स्टील फ्रेम ऑफ इंडिया जो है उसके तौर पे भी रेफर किया जाता है। ये सब चीजें तो आप जानते हैं, लेकिन इस डेट को मत भूल जाइएगा, हो सकता है ये आपसे इंटरव्यू के अंदर पूछ लीजिए just as a random fact check. ठीक है, चलिए सरदार वल्लभ भाई पटेल का जो इसमें एसोसिएशन है वो भी ध्यान रखिएगा। So A will be your correct answer. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Next question is question number fifth. देख लेते हैं यहाँ पर एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज को लेकर क्वेश्चन पूछा गया है। अभी एक कमेटी बनाई गई है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज को रिव्यू करने के लिए, एक कॉम्प्रिहेंसिव रिव्यू के लिए आरबीआई ने इस कमेटी को अपॉइंट किया है। आपको बताना है उस कमेटी का नाम क्या है। सुदर्शन सिंह कमेटी को लेकर आ रहे हैं, सुब्बाराव कमेटी, उर्जित पटेल कमेटी या फिर बिमल जालान कमेटी। तो आरबीआई ने इस कमेटी को सेटअप किया है ताकि एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज की वर्किंग को रिव्यू किया जा सके, साथ ही साथ जो जो गाइडलाइंस और गाइडेंस एआरसी को दी गई है वो सही तरीके से उस तरीके से काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे, जो जो रिकमेंडेशन दी गई है उस तरीके से एआरसी काम कर रही है या नहीं कर रही, उसको लेकर भी यहाँ पर रिव्यू जो है वो किया जाएगा इस कमेटी के द्वारा। आंसर हमारा यहाँ पे है Sudarshan Sen committee, so A will be the correct answer. चलिए, सो वैसे अगर पूछा जाए एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का काम क्या होता है, यहाँ पर जो बैंक्स होते हैं उनके यहाँ पे जो एनपीएस की एनपीए का जो नंबर है, जो अमाउंट है वो बढ़ता जाता है, वो एआरसी को, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी को अलॉट कर दिए जाते हैं और यहाँ पर एक फिक्स अमाउंट को डिस्कस कर लिया जाता है। बैंक्स और एआरसी के बीच में अमाउंट डिस्कस हो जाता है कि ठीक है आप ये जो एनपीएस हैं या फिर जो हमारे डेटर्स हैं उनको रियलाइज करें, 25% पैसा हम आपको देंगे, रिमेनिंग पैसा आप हमें दे दीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपके डेटर्स होते हैं वो यहाँ पर बैंक्स के द्वारा अलॉट किए जाते हैं एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज को पैसे को रिकवर करने के लिए, ध्यान रखिएगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पे चलने से पहले जो लोग 2022 के लिए तैयारी कर रहे हैं, मतलब नेक्स्ट ईयर के लिए तैयारी कर रहे हैं, मैं आपको यही कहना चाहूंगा कि जो अपनी तैयारी है वो बिल्कुल जल्दी से शुरू कर दीजिए। और मैं आपको ये भी बताना चाहूंगा कि even though you are not enrolled in any series, किसी भी सीरीज में आप एनरोल नहीं भी हैं, तो ये चीज जरूर करिएगा, शुरुआत अपनी आप NCERT से करिएगा। सबसे पहले आप NCERTs को कवर करिएगा and then one by one जो आपकी बुक्स हैं, जो आपकी स्टैंडर्ड बुक्स मैंने आपको यूट्यूब के ऊपर बताई हैं, जो मैंने अपनी प्रिपरेशन के दौरान पढ़ी थी, जिसके थ्रू मैंने भी इस एग्जाम को क्रैक किया, वो आप वन बाय वन स्टडी करना शुरू करिएगा। लेकिन सबसे पहले जो नंबर आएगा वो NCERTs का आएगा, वही का वही पैटर्न कि पहले NCERTs, फिर आपकी स्टैंडर्ड बुक्स, MCQs की प्रैक्टिस डेली बेसिस पे, मेंस की प्रैक्टिस डेली बेसिस पे, ये सभी चीजें आपको crack UPSC exam in hundred days की सीरीज, टू हंड्रेड डेज की सीरीज के अंदर मिल जाती है। Because यहां पर ये दो क्रैश कोर्स जो है वो क्रिएट करे गए हैं, जिससे कि आपका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज होते हैं उसको पहले कवर किया जाता है and then one by one जैसे स्टेप्स होते हैं आपके, डे वन में आपको असाइनमेंट मिलते हैं, डे टू में असाइनमेंट मिलते हैं, डे थ्री में, इस तरीके से टू हंड्रेड डेज के अंदर जो असाइनमेंट्स है उसके थ्रू आपका UPSC का सिलेबस जो है वो कवर कराया जाता है। लेकिन अगर आपको बिल्कुल भी UPSC एग्जाम के बारे में आइडिया नहीं है, आपने NCERTs के बारे में भी नहीं पढ़ा है और एक आप फाउंडेशन से इसको एक बेसिक लेवल से जीरो से स्टार्ट करना चाहते हैं, then you can enroll in mission UPSC 2022 का जो हमारा कोर्स है exam dot NETMOCK dot com के ऊपर। तो 2022 के लिए अभी आपको लग रहा होगा टाइम ज्यादा है, बट I will suggest you कि एक एक दिन को अच्छे से यूटिलाइज करें। अगर कोर्स में एनरोल नहीं भी है तो भी मैं आपको ये कहूंगा कि अपनी NCERT जो है वो पढ़ना शुरू करें, डेली बेसिस पर मैप्स को देखना शुरू करें। और इसी तरीके से जैसे मैंने यहां पर आपको डेली बेसिस पे जो असाइनमेंट्स देता हूं मैं आपको इस पर्टिकुलर क्रैश कोर्स के अंदर, उस तरीके से भी आप तैयारी कर सकते हैं। अपने आप को असाइनमेंट्स देना शुरू करें और डेली बेसिस पे उन असाइनमेंट्स को कंप्लीट भी करें। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स के ऊपर, जो कि पूछ रहा है where the Boao conference is organise. तो इसे कहां पर ऑर्गेनाइज किया गया बाओ कॉन्फ्रेंस को? रशिया के अंदर, साउथ कोरिया, जापान या फिर चाइना के अंदर। ठीक है, अभी ओपनिंग सेरेमनी जो थी बाओ फोरम की for Asia BFA annual conference 2021, इसे रिसेंटली ऑर्गेनाइज किया गया है। कहां पर किया गया वो आपको बता रहा है, वही क्वेश्चन में पूछा गया है। BFA this year is celebrating its twentieth anniversary. तो यहाँ पे जो BFA है that is Boao annual conference जो है, या फिर कहें बोआओ फोरम फॉर एशिया जो है, वो यहाँ पर अपनी बीसवीं सालगिरह को सेलिब्रेट कर रही है और बीसवीं सालगिरह होने की वजह से, बीसवीं एनिवर्सरी होने की वजह से ये जो क्वेश्चन है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है। So it is organised in China, China के हाइनान प्रोविंस के अंदर, चाइना के हाइनान प्रोविंस के अंदर इसे ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। ये जो फोरम है इसके अंदर पच्चीस सौ से ज्यादा पार्टिसिपेंट्स जो है वो पार्टिसिपेट करेंगे, जो कि साठ से ज्यादा कंट्री से यहां पर शिरकत करेंगे। ठीक है, इस साल का अगर कोई मुझे थीम भी बता सकता है तो प्लीज बताइएगा, because these things can be asked in the exam. तो थीम बताइए जल्दी से। यहां पर थीम हमारा है a world in change. A world in change, join hands to strengthen global governance and advance Belt and Road cooperation. ठीक है, अब चाइना में हो रहा है तो बेल्ट एंड रोड के बारे में तो वो बात करेंगे ही, और इसी वजह से इसको थीम में भी लिया गया। A world in change is the theme, join hands to strengthen global governance and advance Belt and Road cooperation. ध्यान रखिएगा। तो थीम भी बता दिया और वैसे यहाँ पे जो लोकेशन है वो भी मैंने आपको बता दिया, हिनान प्रोविंस के अंदर ही ऑर्गेनाइज करी गई है। चलिए, बाओ फोरम फॉर एशिया। चलिए चलिए आगे बढ़ने से पहले कुछ और चीजें भी जान लेते हैं बाओ के बारे में। जो आपका बीएफए है ये एक international not for profit organisation है जिसे कि जॉइंटली इनिशिएट किया गया था 26 मेंबर स्टेट्स के द्वारा, और इसे कब शुरुआत करी गई थी इसकी 2001 के अंदर। ठीक है, अभी जो इसके मेंबर्स हैं उसकी संख्या 26 से बढ़कर 29 हो गई है। लेकिन आप मुझे बताएँ क्या इंडिया इसका मेंबर है, क्या इंडिया बीएफए का मेंबर है, यस या फिर नो, ये बताइए क्या आंसर होगा। क्या India BFA that is Boao Forum for Asia का मेंबर है या नहीं? So answer is yes, India is a member. चलिए क्वेश्चन नंबर 7 कहता है which of the following statement is और are correct about the new vaccine production platform invented by doctor Steven L Zeichner. पहली स्टेटमेंट कहती है this can instruct the immune system how to mount an immune response against the virus. तो ये बेसिकली इम्यून सिस्टम को इंस्ट्रक्ट करती है कि किस तरीके से हमें अपने इम्यून रिस्पॉन्स को माउंट करना है, increase for the virus. The vaccine targets a part of the virus spike protein called the fusion peptide. ये जो वैक्सीन है ये टारगेट करती है एक पर्टिकुलर पार्ट को जो कि वायरस के स्पाइक प्रोटीन है जिसको कि फ्यूजन पेप्टाइड कहते हैं। दोनों स्टेटमेंट आपकी ठीक हो सकती है, गलत हो सकती है, सोचिए जल्दी से फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलिए देखिए, न्यू वैक्सीन प्रोडक्शन प्लेटफॉर्म जो है उसे डॉक्टर स्टीवन एल जाइकनर जो कि यूनिवर्सिटी ऑफ वर्जीनिया से आते हैं उनके द्वारा डेवलप किया गया है। इसमें बेसिकली क्या होता है, डीएनए को सिंथेसाइज किया जाता है that directs the production of a piece of the virus. Now ये जो है इम्यून सिस्टम को इंस्ट्रक्ट भी करता है कि कैसे हमें अपने इम्यून रिस्पॉन्स को माउंट करना है जब भी वायरस जो है उसे कॉन्टैक्ट होता है। तो पहली जो स्टेटमेंट है वो आपकी ठीक हो जाती है। साथ ही साथ बात करी जाए using a new platform, scientist ने डेवलप करी है कोविड नाइनटीन वैक्सीन जो कि ज्यादा बेहतर तरीके से प्रोटेक्शन को ऑफर कर सकते हैं, ना कि सिर्फ प्रेजेंट कोरोना वायरस जो एग्जिस्ट करता है, लेकिन आप जानते हैं कि अब अलग-अलग स्ट्रेन्स जो है वो कोविड के आ रहे हैं, म्यूटेंट्स जो है वो इसके आ रहे हैं और उनके अगेंस्ट में भी जो प्रोटेक्शन है वो इसके द्वारा प्रोवाइड करी जाती है। वैक्सीन जो है वो टारगेट करता है a part of the virus spike protein जिसको कि फ्यूजन पेप्टाइड कहते हैं। तो सेकंड स्टेटमेंट भी आपकी ठीक है, लेकिन अभी इतनी न्यूज में क्यों है ये पर्टिकुलर वैक्सीन, क्योंकि इसके द्वारा जो कोरोना वायरस है, SARS C O V two corona virus है, उसके जो स्ट्रेन्स हैं जो अभी एग्जिस्ट करते हैं और इवन फ्यूचर के अंदर भी जो स्ट्रेन्स आएँगे उनको यहां पर टारगेट करके खत्म किया जा सकता है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। Most vaccine in development target they either like target करती है एंटायर स्पाइक प्रोटीन को और just the receptor binding domain जिसे कि आरबीडी कहा जाता है।
लेकिन ये जो वैक्सीन है जब म्यूटेंट्स आते हैं वहां पर कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि वीक हो जाती है, नहीं अच्छे से परफॉर्म कर पाती। इसी वजह से कुछ ऐसी वैक्सीन की जरूरत थी जो कि आपके नए नए स्ट्रेन्स आते हैं या म्यूटेंट्स होते हैं तब भी बेहतरीन तरीके से काम कर सके, जो कि यहां पर डॉक्टर स्टीवन एल साइकनर के द्वारा कहा गया है कि इनकी जो वैक्सीन है वो ना ही सिर्फ एग्जिस्टिंग कोविड बट आने वाले जो स्ट्रेन्स है उनके अगेंस्ट में भी बेहतर तरीके से काम करती है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? C will be the correct answer. चलते हैं क्वेश्चन नंबर 8 को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8 जो है बात कर रहा है इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 के बारे में। ये किसके द्वारा रिलीज करी जाती है? यूएससीआईआरएफ के द्वारा, यूएनजीए के द्वारा, यूएनएससी के द्वारा इसे रिलीज किया जाता है, या फिर नन ऑफ द अबव। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा, फिर डिस्कस करते हैं इसके बारे में। चलिए, तो यूएससीआईआरएफ का मतलब है US commission on international religious freedom. उन्होंने रेकमेंड किया है for the second year in the row to put India on a list for the worst violation of religious freedom in 2020। तो यहाँ पे कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न इसे कहा जाता है, सीपीसी। ठीक है, तो यहाँ पे सेकंड टाइम, लास्ट टाइम भी हमने इसके बारे में पढ़ा था, क्वेश्चन में डिस्कस किया था। सेकंड टाइम इंडिया को इस पर्टिकुलर लिस्ट के अंदर रखा गया है और यहाँ पे इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट 2021 के अंदर हमें रखा गया। It shows कि इंडिया के अंदर रिलीजियस फ्रीडम उतनी ज्यादा नहीं है, ऐसा यूएस के द्वारा कहा जा रहा है। Earlier, the US State Department in its 2020 Human Rights Report pointed out several human rights issues in India. Now, I'm like telling you this thing again कि क्योंकि ये यूएस के द्वारा निकाली गई है, there are such reports जो कि अलग-अलग कंट्रीज जो है एक दूसरे को टारगेट करने के लिए भी निकालती है और वहां पर उन्हीं कंट्रीज को टारगेट किया जाता है जो कि आपके हिसाब से नहीं चल रही होती है। तो यहाँ पे जो रैंकिंग होगी, अब यूएस ने अपनी रैंकिंग जो है या फिर ऐसी कंट्रीज जो कि इसकी फ्रेंडली कंट्रीज हैं जिसको ये बेटर रैंकिंग देना चाहता था वो दी होगी, लेकिन जो कंट्रीज ऐसी हैं जिसको कि टारगेट करना है वहां पर रैंकिंग जो है वो कम भी करी जा सकती है। और अगर हम इस पर्टिकुलर रिपोर्ट की बात करें, इसमें तो बेसिकली एक लिस्ट बनाई जाती है जिसके अंदर वेरियस कंट्रीज को रखा जाता है, तो यहाँ पे इंडिया को उस लिस्ट के अंदर रखा गया है। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, नॉलेज के लिए आपको पता होना चाहिए, यूएससीआईआरएफ के द्वारा इस रिपोर्ट को लेकर आया जाता है। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 9 जो है बात कर रहा है यूएससीआईआरएफ के बारे में। दो स्टेटमेंट्स यहाँ पे दिए हैं, देख लेते हैं वन बाय वन। पहली स्टेटमेंट कहते हैं USCIRF 2021 annual report assess religious freedom violation. तो जो इसकी रिपोर्ट है वो रिलीजियस फ्रीडम वायलेशन को चेक करती है, असेस करती है और उसके हिसाब से ही लिस्टिंग करती है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क के अंदर एग्जिस्ट करता है। जल्दी से बताएं क्या आंसर होगा। जो रिपोर्ट है जो भी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा वो निकाली गई है, that primarily focus on two areas. Number 1 जिस एरिया पे फोकस किया जाता है वो है CPC, country of particular concern, that is designated by the US Secretary of State of a nation और यहाँ पर उन कंट्रीज को लिया जाता है जहाँ पे रिलीजियस फ्रीडम का वायलेशन काफी ज्यादा होता है, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखिएगा, that is the first thing. Second जो फैक्टर है वो है स्पेशल वॉच लिस्ट कंट्री का। इसके अंदर क्या होता है, यहाँ पर सेवरल रिलीजियस फ्रीडम के वायलेशन जो है वो देखे जाते हैं। सो सीपीसी क्राइटेरिया के अंदर तो ये नहीं आती, ये जो कंट्री सेकंड कैटेगरी के अंदर है, लेकिन फिर भी काफी सारे वायलेशन जो है वो इसके अंदर देखे जाते हैं। इंडिया का जो है वो सीपीसी के अंदर रखा गया, ध्यान रखिएगा, कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न के अंदर, जैसे कि हमने पिछले क्वेश्चन के अंदर देखा। चलिए चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर। ओके, उससे पहले यहाँ पे एक बार हम आंसर को भी डिस्कस कर लेते हैं। तो पहली जो स्टेटमेंट है वो तो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी थी, इसके अंदर रिलीजियस फ्रीडम के वायलेशन के बारे में डिस्कशन किया जाता है, लेकिन जो इसका हेडक्वार्टर है वो न्यूयॉर्क के अंदर नहीं है, that is in Washington DC. Answer क्या हो जाएगा? A will be your correct answer. चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, जो कि हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है। लास्ट क्वेश्चन बात करता है Codex Committee on Spices and Culinary Herbs के बारे में। C C S C H is inaugurated by, किसके द्वारा C C S C H जो है इसे इनॉग्रेट किया गया है? क्या एफसीआई के द्वारा किया है, एफएसएसएआई के द्वारा, एफएओ के द्वारा, या फिर नन ऑफ द अबव? जल्दी से बताइए। यहाँ पर C C S C H that is Codex Committee on Spice and Culinary Herbs जो है इसे C A C Codex Alimentarius Commission के अंतर्गत एस्टेब्लिश किया गया था। तो सीएसी के अंतर्गत बनाया गया था किसको? सीसीएससीएच को, ठीक है। और अभी यहाँ पर रिसेंटली जो इनॉग्रेट किया गया है इसका पांचवा सेशन, फिफ्थ सेशन जो था उसको इनॉग्रेट किया गया है, और ये किया गया है किसके द्वारा? एफएसएसएआई के द्वारा, ठीक है। Food Safety Standard Authority of India के द्वारा पांचवा सेशन जो है वो इसका इनॉग्रेट किया गया। So answer will be B. यहाँ पे जो भी कोर्स आप सब्सक्राइब करना चाहते हैं exam dot NETMOCK dot com पे जाकर कर लीजिएगा। देखिए right now when you are preparing for UPSC examination, the most important thing जो आपके पास होती है वो है आपका टाइम, और उसी को ही आपको वेस्ट नहीं जाने देना है। So enroll in the course, उसे करना शुरू करें। एनरोल नहीं भी करते हैं तो मैंने आपको बताया कि NCERTs पढ़ना शुरू करें, और फिर बेसिक बुक्स जो है डेली बेसिस पे, जैसे मैंने इनके अंदर आपको 100 दिन हो, 200 दिन हो, 500 दिन हो या 1000 दिन हो, ये मैंने आपको डेली बेसिस पे असाइनमेंट जो है वो देने शुरू करें। उसी तरीके से आप अपना शेड्यूल जो है बना सकते हैं और डेली बेसिस पे अपने आप को असाइनमेंट्स देकर वो एरिया को कवर कर सकते हैं, ठीक है। बिकॉज डेली बेसिस पे जब मैं इस तरीके के कोर्सेज बनाता हूं तो उसमें मेरा मकसद यही होता है कि ताकि आपका कोई भी दिन जो है वो वेस्ट ना जाए, आपको शेड्यूल बनाने के बारे में सोचने के बारे में जरूरत ही ना पड़े, ताकि जो चीजें मैं आपको यहाँ पे दूं, वीडियोस, आपके जो नोट्स होते हैं, डेली बेसिस पे MCQs प्रैक्टिस जो होती है, मेंस आंसर राइटिंग होती है, वो आपकी यहाँ पर हो जाए और आपका ध्यान सिर्फ पढ़ाई करने में हो, ना कि ये सोचने में कि आज क्या पढ़ूं और कल क्या पढ़ूं। तो जब भी आप खुद तैयारी करेंगे तो इस तरीके का शेड्यूल जरूर बनाएगा, अदरवाइज आप एनरोल कर सकते हैं और यहाँ पर जो मैंने आपके लिए शेड्यूल बनाया है उसके हिसाब से अपनी प्रिपरेशन को कंप्लीट करके एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। कोई भी आपका डाउट होता है तो आप at the rate Prince underscore Luthra पे मुझसे जरूर पूछिएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, जहां पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगी। Thanks for watching this video. Have a nice day. Now I'll see you at 8 PM, जहां पे हम 10 नए और MCQs को डिस्कस करने वाले हैं। टेक केयर। अगर वीडियो ने आपको 1% भी हेल्प किया है तो प्लीज आप इसे लाइक कर दीजिएगा, because that will help so many other students जहां पर ये वीडियो शो होना शुरू हो जाएगा। Take care, have a nice day, good bye.